Hello everyone, please come to question number 112। तो ये टॉपिक का नेक्स्ट क्वेश्चन है 112 नंबर। <clears throat> सोर्स लिख देना, reference book, source reference book लिख देना। एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, लिवरेज और अनलीवरेज बीटा पे एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। For the purpose of valuation of We Know Private Limited in education sector, वाह, we have identified two firms which are listed and belongs to the same industry. इसके पहले जो भी चार पांच क्वेश्चन किए हैं उसमें एक कंपेरेबल फर्म था, एक प्रॉक्सी फर्म थी। इस बार दो प्रॉक्सी फर्म है, तो दोनों का फिर हम क्या करेंगे, एवरेज लेंगे। अगर दो प्रॉक्सी फर्म है तो दोनों का एवरेज लेंगे। The particulars of the proxy firms are given below. Khan Academy, वाह नाम सुना है क्या? उसका बीटा ऑफ इक्विटी 1.8 है, डेट इक्विटी रेशियो 0.9 है और टैक्स रेट 32 है। और एक और academy Udemy, beta debt equity 29। जिनकी बुक में ये टाइप नहीं किया हुआ है वो टाइप या लिख लीजिए, लिख लिए। तो दो अगर फॉर्म दिया हुआ है तो दोनों का फिर एवरेज लेना। Vino limited has a debt equity ratio one is to one और इनका डेट इक्विटी रेशियो अलग है और इनका टैक्स रेट भी अलग है, effective tax rate is 35%। Find the equity beta of Vino Private Limited. तो क्या करना चाहिए आपके हिसाब से? पहले इन दोनों फर्म को यूज़ करके unlevered beta, unlevered beta, average unlevered beta आ जाएगा। उस एवरेज अनलीवर्ड बीटा में जो अनलिस्टेड कंपनी है उसका डेट इक्विटी रेशियो और उसका टैक्स रेट का एडजस्टमेंट करेंगे। तो आपको इस क्वेश्चन में थोड़ी मेहनत ज़्यादा है, कोई बात नहीं। Let us write down step 1, unlevered beta Khan Academy, unlevered beta Khan Academy. तो फॉर्मूला वही, levered beta upon 1 plus debt by equity into 1 minus T. Khan Academy का बीटा दिया हुआ है 1.8, लीवर्ड बीटा यानी equity beta upon 1 plus debt equity ratio 0.9 into 1 minus 0.32। Answer बताने की कोशिश करें।
1.12 is right. Step 2, unlevered beta Udemy. Udemy formula वापस नहीं लिख रहे हैं, डायरेक्टली कैलकुलेशन लिख रहे हैं। 2.3 divide by 1 plus 1.4 into 1 minus 0.29। Solve करना, सॉल्व आपको ही करना है।
Point one five.
स्टूडेंट्स कह रहे हैं 1.15। तो अगर दो कंपेरेबल फर्म है तो क्या करेंगे, उसका एवरेज ले लेंगे। नीचे लिखना step 3, step 3 average unlevered beta, average unlevered beta equal to 1.12 plus 1.15 divide by 2,
Point one
1.12 plus 1.15 divide by 2, बोलो ना
point one three five.
1.135। अब इस अनलीवर्ड बीटा को यूज करके वीनो प्राइवेट लिमिटेड को का इक्विटी बीटा फाइंड आउट करना है। Last step number 4, last step number 4, okay. Levered beta that is equity beta of Vino private limited. मैं आपको फॉर्मूला वापस याद दिलाता हूँ। Unlevered beta into bracket 1 plus D by E into 1 minus T. हाँ जी बोलो,
Point six eight seven.
पहले 1.135 लिखना। डेट इक्विटी रेशियो 1:1 है, यानी 1 ही लिखना है आपको, into 1 minus point three five. Yes come on answer.
Point six eight seven.
Point one point one, one point eight seven two seven five आ रहा है क्या?
One point
चेक करना, पहले ब्रैकेट वाले हिस्से को सॉल्व करो,
four five. One point eight seven two seven five.
ठीक है। Next question, next question, problem number 113, source November 2017 RTP, write down, very very important, very very important. Read the question, read the question.
Question number 113, very important question, write down. Nowadays they are asking in the exam, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं और अगर आप पहले से प्रिपेयर्ड नहीं हो तो कहानी ख़त्म। ये क्वेश्चन पहले से करके जाएंगे तो हो पाएगा, अगर आपने पहले से नहीं किया तो एग्ज़ाम में दिक्कत आ सकती है, आएगी ऐसा ज़रूरी नहीं है, आ सकती है। ओके, क्वेश्चन थोड़ा खतरनाक है। ABC limited manufactures car AC, window AC, split AC. तो इनका तीन बिजनेस है और उसका वेटेज है 60%, 25% and 15% of the total market value. ये उनका वेटेज आ गया, वेट आ गया। तो पूछना क्या चाहते हैं, the stand alone standard deviation and coefficient of correlation with the market return of car AC and window AC is given below. Business कितने हैं इनके? तीन, car AC, window AC, split AC. लेकिन उसने स्टैंडर्ड डेविएशन सिर्फ दो का दिया है एंड कोरिलेशन विथ मार्केट भी दोनों का दिया है। किसका इंफॉर्मेशन नहीं है? स्प्लिट एसी का इंफॉर्मेशन अभी उन्होंने नहीं दिया है। तो आपको रिवर्स वर्किंग करके स्प्लिट एसी का पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो ये कथा आगे बढ़ेगी। और उसके बाद लिखा है no data for stand alone standard deviation and coefficient of correlation of split AC is not available. तो स्प्लिट एसी का डेटा अभी तक अवेलेबल नहीं है, आपको फाइंड आउट करना है कोई प्रॉक्सी फर्म यूज़ करके। तो स्प्लिट एसी का जो बिजनेस है उसका स्टैंडर्ड डेविएशन और कोरिलेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, प्रॉक्सी फर्म यूज़ करेंगे। हाउएवर अ कंपनी, यानी ये प्रॉक्सी फर्म है, a company who derives its half value from split AC and half from window AC. तो उन्होंने मार्केट में जाके देखा एक दूसरी कोई प्रॉक्सी कंपनी है, इसके पास दो बिजनेस है, एक स्प्लिट एसी का बिजनेस है और एक विंडो एसी का बिजनेस है, ठीक है। और दोनों का वेटेज कितना है, 0.5, 0.5, and the coefficient of correlation with market index is 0.880। तो इसके पूरे इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कितना इस प्रॉक्सी फर्म का,
Point five.
0.5। इसका कोरिलेशन विथ मार्केट कितना है?
Point eight.
0.85। ये हो गया प्रॉक्सी फर्म का डेटा। अब नीचे लिखा है index has a return of 10%, standard deviation is 20, यानी मार्केट का डेटा क्या दिया हुआ है?
R
आरएम दिया हुआ है 10%, स्टैंडर्ड डिविएशन यानी सिग्मा एम
ten percent. Sigma point two.
0.2 और रिस्क फ्री रिटर्न दिया हुआ है 4%। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगता है। You are required to determine beta of ABC. ABC का बीटा निकालने के लिए आपको तीनों का बीटा चाहिए। बीटा का फॉर्मूला है correlation into sigma S upon sigma M. तो स्टैंडर्ड डिविएशन तो है, कोरिलेशन भी है और मार्केट का स्टैंडर्ड डिविएशन भी दिया हुआ है, तो इन दोनों का तो निकल जाएगा। मुद्दा किसका है? स्प्लिट एसी का। स्प्लिट एसी का आपको निकालना है, उसके लिए प्रॉक्सी फर्म का इंफॉर्मेशन आपको यूज करना पड़ेगा। तो प्रॉक्सी फर्म का हम बीटा निकाल सकते हैं।
Yes.
टोटल बीटा प्रॉक्सी फर्म का हम कैसे निकालेंगे? उसका स्टैंडर्ड डिविएशन है, कोरिलेशन है और मार्केट का कोरिलेशन है। तो इस प्रॉक्सी फर्म का, पूरी फर्म का बीटा आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। उसमें विंडो एसी का भी बीटा आप निकाल सकते हैं। कहाँ से निकालेंगे विंडो एसी का बीटा? यहाँ से ऊपर, उसका वेट दिया हुआ ही है।
Hmm.
तो स्प्लिट एसी का बीटा निकालने के लिए आपको एक इक्वेशन सॉल्व करना पड़ेगा प्रॉक्सी फर्म के लिए कि प्रॉक्सी फर्म का ओवरऑल बीटा इतना है, उसके दो बिजनेस हैं, स्प्लिट एसी का वेट 0.5 इंटू बीटा, विंडो एसी का 0.5 इंटू बीटा, और विंडो एसी का बीटा पता है, प्रॉक्सी फर्म का बीटा पता है। तो क्या आप स्प्लिट एसी का विंडो, अ, बीटा निकाल पाओगे? यस। तो प्रॉक्सी फर्म को यूज करके स्प्लिट एसी का बीटा निकालना है। एक बार स्प्लिट एसी का बीटा आ गया तो आप एबीसी का ओवरऑल बीटा निकाल सकते हैं, और ओवरऑल बीटा निकाल लिया आपने तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी भी निकल जाएगा, क्योंकि इस फर्म में कोई डेट तो लगता नहीं है, कहीं डेट दिया हुआ है क्या? तो आपको अज्यूम करना है कि जो भी है इक्विटी फंडिंग है, तो जो बीटा ऑफ फर्म है वो बीटा ऑफ इक्विटी होगा और कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकाल सकते हैं।
right? Beta of the firm will be also beta of the equity because it is a equity finance business. Problem में कहीं पे डेट की कोई चर्चा नहीं है। जब प्रॉब्लम में डेट का कुछ नहीं दिया हुआ है तो तुम अपने आप से डेट मत डाल देना। तुम लोग का भरोसा नहीं स्टूडेंट लोगों का, जहाँ जो चीज़ नहीं है वो भी ढूंढ निकालते हैं। Assuming that ABC wants to raise debt, अब ये अलग क्वेश्चन है, ये न्यू क्वेश्चन ऐड किया उन्होंने। ABC wants to raise debt of an amount equal to half of its market value, then determine equity beta if yield of the debt is 5%. तो वापस क्वेश्चन में क्या किया है उन्होंने, वेट ऑफ डेट दे दिया है, वेट ऑफ इक्विटी दिया है, और आपको बीटा ऑफ डेट निकालना है, बीटा ऑफ इक्विटी निकालना है। ओवरऑल बीटा आपका ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है, ये वाला ओवरऑल बीटा लिखना है आपको। तो पहले आपको बीटा ऑफ डेट निकालना पड़ेगा। बीटा ऑफ डेट कैसे निकालेंगे? यील्ड ऑफ डेट 5% दिया है, यील्ड ऑफ डेट 5 is equal to R F plus beta of debt into R M minus R F करेंगे तो बीटा ऑफ डेट मिल जाएगा, उसको यहाँ लिख लेंगे। ये 0.5 है, ये 0.5 है। ओवरऑल बीटा पता चल गया, बीटा ऑफ डेट पता चल गया। तो बीटा ऑफ इक्विटी निकालेंगे। ये बैलेंसिंग फिगर लास्ट आंसर में बीटा ऑफ इक्विटी होगा और आप पाएंगे कि बीटा ऑफ इक्विटी बढ़ गया है क्योंकि आपने डेट इंट्रोड्यूस किया है। क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन पूछने चाहिए, जो बच्चे तैयारी करके जाएंगे वो रिजल्ट पाएंगे, ठीक है। तो पहला स्टेप 1 लिखना, कैलकुलेशन ऑफ बीटा। 3 कॉलम ड्रॉ करेंगे, serial number, particular, calculation. Beta का फॉर्मूला ऐसे लिखना, R into sigma P upon sigma M. Last column beta, last column beta. ये जो कंपनी एबीसी है इसका कार एसी दिया हुआ है, विंडो एसी का डिटेल दिया हुआ है, और ये प्रॉक्सी फर्म है। ये जो लास्ट लाइन है प्रॉक्सी फर्म है, इसका कार एंड विंडो एसी का हम बीटा निकाल सकते हैं, sorry split AC and window AC का बीटा निकाल सकते हैं। वहाँ दो दो बिजनेस है, ओवरऑल स्टैंडर्ड डेविएशन और कोरिलेशन विथ मार्केट दिया हुआ है। तो ये प्रॉक्सी फर्म का हम ओवरऑल बीटा, टोटल बीटा निकाल सकते हैं, ठीक है।
सॉल्व करने की कोशिश करें। कार एसी का बीटा बताएं, कार एसी का बीटा बताएं। Point three into point six divide by point two कितना आया? Point six into point three divide by point two,
Point
point nine आ रहा है। विंडो एसी क्वेश्चन सामने, point seven into point three five divide by point two, one point double two five, one point double two five, very good.
yes.
Split AC,
Point five
window AC point eight five, ये जो प्रॉक्सी फर्म है ना उसका है, into point five,
point point
point eight five उसका कोरिलेशन है, पॉइंट फाइव उसका स्टैंडर्ड डिविएशन है और मार्केट का स्टैंडर्ड डिविएशन पॉइंट टू है, two point one two five है।
two point one
अब ये जो टू पॉइंट वन टू फाइव है
और
ये weighted average of split AC and window AC का है, दोनों का वेट पॉइंट फाइव है। विंडो एसी का बीटा वन पॉइंट टू टू फाइव है और इसका बीटा आपको फाइंड आउट करना है। तो ये इक्वेशन सॉल्व करके स्प्लिट एसी का बीटा हम निकाल सकते हैं और इस क्वेश्चन को आज प्रैक्टिस कर लेना। तो लिखेंगे नीचे next heading, calculation of beta of split AC, calculation of beta of split AC, calculation of beta of split AC. बोलो जी, इक्वेशन लिखेंगे, उसके पहले एक नोट लिखवा देता हूं ताकि आपको कभी जीवन में कभी दिक्कत हो तो नोट पढ़ लेना। It is given that, it is given that comparable firm, it is given that comparable firm derives, it is given that comparable firm, institute के आंसर में नोट नहीं है, खुद ब खुद बैठ के समझते रहो। It is given that comparable firm derives half of its value from split AC and half from window AC and half from window AC. It means, it means, it means weight of split AC and window AC is 50% each, is 50% each. लिख लिया। उसके बाद लिखना we can get, we can get beta of split AC by solving the following equation. We can get beta of split AC by solving the following equation. तो अभी लिखना ओवरऑल बीटा और weighted average beta equal to WS into BS plus WW into BW. तो मैं इक्वेशन लिखूंगा, आप इक्वेशन सॉल्व करना। स्प्लिट एसी का बीटा हमें निकालना है, सॉल्व करेंगे। स्प्लिट एसी का बीटा निकालना है,
Three point zero two five.
कितना आया?
Three point zero two five.
3.025। तो अब तीनों बिजनेस का बीटा आ गया,
Hmm.
तीनों बिजनेस का वेट फर्स्ट लाइन में दिया हुआ है।
Yes.
तो अब आप ये जो कंपनी एबीसी है इसका आप ओवरऑल बीटा निकाल पाओगे।
Yes.
लिखेंगे calculation of overall beta of ABC limited, calculation of overall beta of ABC limited. जल्दी से कैलकुलेटर उठाना। Overall beta equal to W C into B C in plus W S into B S plus W W into B W, right. तो अब क्वेश्चन को सामने रखो, क्वेश्चन को सामने रखना। फर्स्ट लाइन में वेट दिया हुआ है, weight of car AC W C weight of car AC point sixty दिख रहा है क्या फर्स्ट लाइन में? और उसका बीटा हमने वर्किंग नोट 1 में निकाला है 0.9, प्लस जो सेकेंड एसी है उसका वेट क्वेश्चन की सेकेंड लाइन में आपको दिख रहा है, कार एसी का वेट है 0.15। इज इट 0.15? नहीं, कार एसी नहीं, क्या है पॉइंट,
Point two five. Two five of split AC.
हाँ ठीक है, जो भी है लिख दो, बस मैच करा देना। विंडो एसी मैंने बाद में लिख दिया है, स्प्लिट एसी पहले लिख दिया है। तो स्प्लिट एसी का वेट 0.15 है और इसका बीटा अभी अभी आपने फाइंड आउट किया है 3.025।
One point four.
फाइनल आंसर बोलना 1.30 आ रहा है, चेक करना एक बार।
One point four.
चेक करना, 1.30 आ रहा है, 1.30 इज राइट। आराम से शांत मन से करना है। आया क्या? चेक करो, वेट चेक करो, वेट गलत तो नहीं लिख दिया।
बीटा गलत है।
ओके, वेट या बीटा कुछ एक गलत लिखा होगा तो ही गलत हुआ होगा। जिनका हो गया है जवान आगे बढ़े। Calculation of equity of ABC limited, second question, normal formula use करना है, R F plus overall beta into R M minus R F is equal to 4 plus 1.30 into bracket 10 minus 4। Solve करेंगे
Eleven point eight.
11.80 percent, 11.80 percent. ये हो गया मेरा सेकेंड आंसर। अब एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहले ये 100% इक्विटी फाइनेंस्ड फर्म थी, इसलिए आपने 1.3 लेकर काम चला लिया। अब ये फर्म में 50% डेट और 50% इक्विटी होगा और ओवरऑल बीटा जो है वो उतना ही रहने वाला है 1.3, लेकिन बीटा ऑफ इक्विटी बदलेगा क्योंकि बीटा ऑफ डेट भी आया है। Is it right? तो अभी क्या करेंगे, पहले हम बीटा ऑफ डेट निकालेंगे। उसके लिए उसने क्वेश्चन में दिया है yield of the debt is 5%। तो हम देखते हैं <coughs> sorry, calculation of debt beta, calculation of debt beta, तो उसके लिए इक्वेशन लिखना, yield of debt equal to R F plus beta of debt into R M minus R F. तो इस तरह से बीटा ऑफ डेट निकाला जाता है। अगर आप चाहें तो बीटा ऑफ डेट भी निकाल सकते हैं, अगर आपको क्वेश्चन में डेट का यील्ड या डेट का कॉस्ट दिया हो तो। यील्ड ऑफ डेट दिया है 5, लेकिन रिस्क फ्री रिटर्न दिया है 4, मतलब कुछ ना कुछ बीटा है, कुछ ना कुछ बीटा है। So how much is beta?
Point one six six.
0.167, very good. Beta of debt कम है लेकिन है 0.167, 0.167, करेक्ट। नेक्स्ट लाइन लिखना, revised beta of equity of ABC, जो आपका आखिरी क्वेश्चन है, रिवाइज्ड बीटा। तो क्या करेंगे, वापस से हम वेटेड एवरेज बीटा लिखेंगे।
ओवरऑल बीटा सेम रहेगा, लेकिन इक्विटी का बीटा बदलेगा, तो इक्वेशन होगा overall beta equal to W D into B D plus W E into B E. Detail में लिखना, जब आप रिवाइज करोगे तो आपको बहुत ही इजी जाएगा। डायरेक्टली मैं भी कर सकता हूं, लेकिन करेंगे नहीं। तो पहले आप नंबर्स लिख दो, अब इक्वेशन सॉल्व करके बीटा ऑफ इक्विटी बताना होगा।
Two point four triple three.
2.433, very good, 2.433 is the right answer. Question number 114 homework लिख लेना। Same problem we have done in the class. कौन सा क्वेश्चन था वो?
One zero eight.
108, सिर्फ कुछ फिगर्स बदले हैं। अपनी प्रैक्टिस के लिए 114 सॉल्व करना। एक पेज ब्लैंक रखा था क्या कल, राइट? तो ये हो गया हमारा प्रोजेक्ट बीटा पे questions. Project beta, equity beta, debt beta, asset beta, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो अभी तक जितने क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में, आरटीपी में, एमटीपी में, स्टडी मटेरियल में, और कुछ 5-6 क्वेश्चन मैंने दूसरे रेफरेंस बुक से भी आपको करवा दिया है। अब हम चलते हैं एक थियरी की ओर। तो अगले 5-10 मिनट थियरी पढ़ना पड़ेगा, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। फिर इसके बेसिस पे भी एक दो क्वेश्चन करेंगे। Harry Markowitz model of modern portfolio management, एक दो दिन पहले इसका नाम आया था, मार्कोविट्स मॉडल। ये जो आप इक्वेशन यूज करते हैं ना, W one square sigma one square plus W two square sigma two square, ये इन्हीं भाई साहब की देन है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी या फिर Harry Markowitz model of modern portfolio management, और शॉर्ट में एच एम। ओके, तो ये थियरी कुछ अजम्पशंस पे बेस्ड है। अजम्पशन मैंने शायद नेक्स्ट पेज पे लिखे हैं और ऑलरेडी पिछले 7-8 दिनों से हम बार-बार वही रिपीट भी कर रहे हैं। सो अजम्पशन क्या है? Investor is basically risk averse, मतलब जो अननेसेसरी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं वो हाई रिस्क तभी लेगा वो हाई रिस्क तभी लेगा जब रिटर्न भी हायर होगा। Is it right? High risk तभी लेगा जब रिटर्न हाई होगा। जैसे हमारे स्टूडेंट रिस्क अवर्स हैं, इतना रिस्क ले रहे हैं लेकिन उसको ही पता है आगे चल के रिटर्न भी ज़्यादा आएगा। Second, risk of the portfolio is estimated on the basis of variability of expected return therefrom. So risk is measured by standard deviation or variance. That is how much the data deviates from the mean. How much the data deviates from the mean. Third assumption is, यानी इन्वेस्टर जो है हमेशा रिस्क रिटर्न कंपेयर करके ही डिसीजन लेता है। Investor decision about selection of security और portfolio is based on expected risk and return. पूरा चैप्टर हम वही कर रहे थे, पोर्टफोलियो का रिटर्न और रिस्क निकालेगा वो। सपोज उसके पास दो चॉइसेस हैं, तो दोनों का रिटर्न कंपेयर करेगा, रिस्क कंपेयर करेगा। मान लो दोनों का रिटर्न सेम है लेकिन ए का रिस्क कम है, ए को सिलेक्ट करेगा, ठीक है। या फिर मान लो दोनों का रिस्क बराबर है लेकिन ए का रिटर्न ज़्यादा है, सॉरी बी का रिटर्न ज़्यादा है, तो बी को सिलेक्ट करेगा। या फिर मान लो बी का रिटर्न भी ज़्यादा है, रिस्क भी कम है, तो बी को सिलेक्ट करेगा। एंड एक और, बी का रिटर्न भी ज़्यादा है लेकिन सपोज रिस्क भी ज़्यादा है, अब क्या करेगा? That depends on risk taking ability, जिसको हम रिस्क एपेटाइट बोलते हैं या एटीट्यूड टुवर्ड्स द रिस्क। अब इसमें कुछ इन्वेस्टर जिनको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि सबकी अपनी अपनी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी होती है, जैसे तुम लोग की बहुत ज़्यादा है, है कि नहीं? जो आदमी ये कोर्स कर रहा है दुनिया का सबसे बड़ा रिस्क टेकर है वो, उसको नहीं पता किसके साथ माथा टकराया है उसने, सिर टकराया है, ठीक है। मतलब तुम जितना भी पढ़ के जाओ, क्वेश्चन ही ऐसा गलत देगा कि तुम कंफ्यूज हो जाओगे एग्जाम में। तुम सही आंसर लिखोगे तो उनका एमसीक्यू वाला सॉफ्टवेयर उसको गलत मार्क कर देगा। तुमको क्या लगता है एमसीक्यू आने से तुम्हारा जीवन आसान हो गया है? तुम सही टिक कर तो तब भी वो गलत दे देगा वो।
इसलिए तुम बहुत रिस्क टेकर हो। तो जो लोग रिस्क टेकर होंगे वो बी सिलेक्ट करेंगे, जो डरपोक होंगे वो ए सिलेक्ट करेंगे। दुनिया में दोनों टाइप के इन्वेस्टर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ लोग ए कुछ लोग बी को सिलेक्ट करेंगे, ये इसका थर्ड अजम्पशन है। And fourth is an investor attempts to get maximum return from the investment with the minimum risk. इतनी देर से जो मैं बता रहा हूँ, अगर रिस्क इक्वल है तो रिटर्न मैक्सिमाइज करेगा, रिटर्न इक्वल है तो रिस्क मिनिमाइज करने की कोशिश करेगा। ये इस थियरी का अजम्पशन है। For a given level of risk he attempts to earn a higher return, and for a given level of return he attempts to take a lower risk. तो एच एम अजम्पशन समझ में आ गया, और इसमें कुछ भी नया नहीं है। पिछले कई दिनों से हम यही डिस्कशन कर रहे हैं। अब अपना नेक्स्ट पैराग्राफ पे आना, explanation of the H M model. Suppose market में 26 सिक्योरिटीज हैं, सपोज ए से लेकर जेड तक, जिसमें आप अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आप क्या करोगे, पोर्टफोलियो क्रिएट करोगे। कितने पोर्टफोलियो हम बना सकते हैं? इन 26 सिक्योरिटी से हम कितने प्रकार के पोर्टफोलियो बना सकते हैं? इनफाइनाइट, बहुत सारे, लाखों करोड़ों। कैसे लाखों करोड़ों कैसे हो सकता है? स्टूडेंट पूछ रहा है लाखों करोड़ों कैसे हो सकता है? जैसे मान लो आप सिर्फ एक ही स्टॉक लेते हैं फॉर एग्जांपल, तो 26 तो यही हो गया। फिर आप दो दो स्टॉक मान लो लेते हैं तो इसमें ही बहुत सारे हो जाएंगे, A B, A C, A D, फिर थोड़ी देर के बाद B C, B D, B E, है कि नहीं, फिर सी डी, सी ई, तो बहुत सारे। ए और बी में भी फिर बहुत सारे कॉम्बिनेशन हो सकता है। कैसे? फिर ए और बी के भी आप 100 पोर्टफोलियो बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ए का वेट 99%, बी का 1, ए का 98% वेट, बी का 2, तो इसमें भी अनेक कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। तो अब सोचो, उसके बाद आपका पास A B C, A B D, ऐसे तीन तीन का, उन तीनों में भी फिर अलग अलग वेटेज, लाखों करोड़ों पोर्टफोलियो आप क्रिएट कर सकते हैं अगर आपके पास सिर्फ 26 स्टॉक हो या 5 ही क्यों ना हो, 26 भी बहुत ज़्यादा हो गया। लेकिन हर पोर्टफोलियो में दो चीज़ें होंगी, हर पोर्टफोलियो में दो चीज़ें जरूर होंगी। क्या? एक, हर पोर्टफोलियो का एक एक्सपेक्टेड रिटर्न होगा। बोलो हाँ। कोई भी कॉम्बिनेशन लो, कोई भी सिक्योरिटी लो, उस पोर्टफोलियो का एक एवरेज रिटर्न होगा।
एंड कोई भी पोर्टफोलियो लो उसका एक रिस्क भी होगा। Every portfolio has a risk and has a return. तो उन्होंने भी उनकी बुक में वही लिखा है कि अगर 26 स्टॉक है तो हम infinite number of portfolio create कर सकते हैं। Every portfolio will have a certain expected return and a certain degree of risk. Is it right? अब मान लो थियोरेटिकली ये जो हैरी मार्कोविट्ज है उसने कंप्यूटर पे प्रोग्राम रन किया होगा और उसने जितने भी ये पोर्टफोलियो है इनफाइनाइट पोर्टफोलियो उसको एक ग्राफ में पुट किया, तो उसने क्या पाया कि जितने भी रिस्क और रिटर्न है वो इस एरिया में आएंगे, which looks like an umbrella. यानी सपोज आपका कोई स्टॉक ए है, उसका इतना रिस्क है, इतना रिटर्न। कोई स्टॉक बी है, उसका इतना रिस्क, इतना रिटर्न। कोई स्टॉक सी है, उसका इतना रिस्क, इतना रिटर्न। ऐसे लाइक उसमें इस एरिया में, इस एरिया में हजारों लाखों करोड़ों पोर्टफोलियो हैं जो उस एरिया में आ रहे हैं। समझ में आ गया? X axis is risk, Y axis is expected return. अब मुझे बताओ, तुम बताओ, ए और एफ में अगर आपको किसी एक को चुनना हो तो आप किसको चुनेंगे?
A M M
ए को चुनेंगे। ए को चुनेंगे। स्टूडेंट कह रहा है ए को चुनेंगे, देखते हैं क्यों चुनेंगे। इसका रिस्क यहाँ पर है, यहाँ है, जबकि रिटर्न दोनों का बराबर है। तो जानबूझकर उसने डायग्राम में ए और एफ को सेम लाइन में रखा है। तो रैशनल इन्वेस्टर किसे चुनेगा? A. So A will be selected. F is an inefficient portfolio
is also
and A is called, between A and F always A, A will be selected. एक और एग्जाम्पल लेते हैं। ये जो हमने कल या परसों एफिशिएंट स्टॉक और इनएफिशिएंट देखा, ये वही डिस्कशन। अब मान लो बी और ई एक ही लाइन में है, बी और ई एक ही लाइन में है, किसका चुनाव होगा? बी का चुनाव होगा या ई का चुनाव होगा? बोलो बी का। B will be selected. क्यों?
this Same return.
Same return, return यहाँ पर दोनों का सेम है, लेकिन बी का रिस्क ई के रिस्क से बहुत कम है, तो बी सिलेक्ट होगा। एक और पूछते हैं, एफ और सी एक ही लाइन में है, सी यहाँ पर है, एक ही लाइन, इसलिए जो लाइन ड्रॉ की है ना वो इसलिए की है ताकि आपको पता चले एफ यहाँ पर है और सी यहाँ पर है, दोनों एक ही लाइन में है। अब मुझे बताओ कि सी और एफ के बीच में किसका चुनाव होगा? सी का। क्यों?
Same risk higher.
सेम रिस्क, रिस्क यहीं पर है, लेकिन ये रिटर्न ऑफ एफ है, ये रिटर्न ऑफ सी है, तो सी का चुनाव होगा। उसी तरह यहाँ पे डी लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये जो भी ए बी सी और जो डी है ये इस लाइन पे है, और ये सारे स्टॉक क्या हैं? एफिशिएंट स्टॉक हैं। क्यों ये एफिशिएंट स्टॉक हैं? Because for a given risk they give the highest return. यानी अगर रिस्क लेवल इतना है तो इस वाले रिस्क पे, इतने रिस्क पे पूरी यूनिवर्स ऑफ पोर्टफोलियो में सबसे बेस्ट कौन है? ए। मान लो रिस्क इतना है तो इस पूरे यूनिवर्स ऑफ पोर्टफोलियो में बी इज द बेस्ट। मान लो रिस्क इतना है तो इस पूरे यूनिवर्स ऑफ पोर्टफोलियो में सी इज द बेस्ट। और मान लो इतना रिस्क है तो इस पूरे यूनिवर्स में D gives you the highest return. Is it right? So for a given level of risk, the portfolios A, B, C and D gives you the highest return. So these portfolios are called efficient portfolios, and this line which is joining efficient portfolio, तो आपके जीवन में एक और टर्म आएगा, this line which is joining efficient portfolio, that line joining efficient portfolio is called efficient frontier, and the portfolios which are lying below, कोई भी पोर्टफोलियो यहाँ यहाँ इस पूरे भीड़ में, बाकी सारे पोर्टफोलियो क्या होंगे? All other portfolios are called, come on, all other portfolio are called, बोलो ना, inefficient portfolio. All other portfolios which are below the efficient frontier or which are not on the efficient frontier, they will be called Inefficient portfolio. Is it right? Which means only efficient portfolios will form part of portfolio of an investor. Only efficient portfolios, only A or B or C or D will form part of the portfolio of an investor. No investor will select E and F और इनएफिशिएंट पोर्टफोलियो. तो ये डायग्राम की चर्चा समझ में आ गई। नीचे कुछ नोट लिखे, इंपॉर्टेंट लाइन स्क्रीन पे मैं आपको पढ़ देता हूँ, सब कुछ आपके नोट में लिखा है। Efficient portfolio is the one which provide the maximum return for any given degree of risk or minimum risk for any given rate of return, and this boundary, the line which is joining efficient stocks are called, is called efficient frontier. All portfolios which are lying on efficient frontier are called efficient portfolio. सब बेसिक छोटी-छोटी चीजें आपको ध्यान में रखनी, आपको लगेगा थियरी है, लेकिन एग्जाम में फिर वही आएगा। All portfolios lying on efficient frontier are called dash, option A efficient, inefficient, undervalued, overvalued. तो उसमें से आपको किसको चुनना होगा? एफिशिएंट। तो ये छोटी-छोटी चीजें भी अभी काम आएगी। एग्जाम का पैटर्न ऐसा हो गया है कि अभी आप एक भी लाइन मिस नहीं कर सकते हैं। नजर हटी दुर्घटना घटी। तो अब आप सोचेंगे कि मैं किसको चुन, चुनूं, ए को चुनूं, बी को चुनूं, सी को चुनूं या डी को, किसको सिलेक्ट करेंगे आप? वो डिपेंड करता है risk return preference of the investor, क्योंकि किसी के लिए ए अच्छा हो सकता है, किसी के लिए बी, किसी के लिए सी और किसी के लिए डी अच्छा हो सकता है। तो उसके लिए हमें इन्वेस्टर का रिस्क रिटर्न प्रेफरेंस समझना होगा। Different investor will have different risk return preference. The risk return preference is given by indifference curve. ओह, एक और कॉन्सेप्ट आ गया, इनडिफरेंस कर्व। सिर्फ मैं पूछना चाहता हूं कि आपने इनडिफरेंस कर्व ये टर्म पहले, आज के पहले कभी भी सुना है? इनडिफरेंस कर्व आपने कब, कहां, क्यों, कैसे सुना?
Economic
इकोनॉमिक्स में सुना है, CA Foundation या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सुना है, डिमांड सप्लाई में सुना है, कहीं तो सुना इकोनॉमिक्स में, अब मुझे भी याद नहीं है, बहुत साल हो गए।
demand
ठीक है, CA Foundation मैंने पास किया था, रिजल्ट वाला दिन लिख रहा हूँ मैं, उस दिन डेट था फोर्टीन्थ जनवरी 2017, जिस दिन CA Foundation का रिजल्ट आया। तो तुम सोचो कितने साल हो गए होंगे। Is it right? ये बात और है कि उस रिजल्ट में ऑल इंडिया सेकंड रैंक भी आया था।
सिर्फ तीन मार्क्स से फर्स्ट और सेकंड के बीच डिफरेंस। ओके, पूरे महाराष्ट्र में टॉपर। तो मुझे भी याद नहीं है, बट इतना याद है कि इनडिफरेंस कर्व का मतलब है same level of satisfaction. Indifference यानी अगर आप इनडिफरेंस कर्व नंबर सी में कहीं पर भी हो, इनडिफरेंस कर्व में आप कहीं पर भी हो, अरे किधर चला गया, इनडिफरेंस कर्व में आप कहीं पे भी हो, चाहे एस वन पे हो या एस टू पे हो, तुम्हें सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलेगा, तुम्हें सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलेगा। वो इकोनॉमिक्स में शायद टीचर बताते थे, तीन केजी राइस खाओ प्लस टू केजी वीट खाओ, या फोर केजी राइस खाओ प्लस वन केजी वीट खाओ, सेम त-, तसल्ली मिलेगी। लेकिन तुम्हारी इच्छा हमेशा के लिए रहती है कि आप हायर इनडिफरेंस कर्व की ओर मूव करो। C2 will give more satisfaction than C1. C3 will give more satisfaction than C1. चार किलो राइस और तीन kilo wheat will give more satisfaction than 3 kg rice and 2 kg wheat. तो कंज्यूमर क्या चाहता है? और ऊंचा उठे, ठीक है, जितना ज़्यादा ऊपर जाएंगे उतनी ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिलेगी। तो इन्वेस्टर भी वही चाहेगा कि मैं जितना हायर इनडिफरेंस कर्व पे पहुंचूं उतना मेरे लिए अच्छा है। तो चाहत है कि सी वन की जगह सी टू पे होता तो ज़्यादा खुशी मिलती, सी टू की जगह सी थ्री पे होता तो और ज़्यादा खुशी मिलती। तो इसका इनडिफरेंस कर्व हो गया। तो इनडिफरेंस कर्व का आप डायग्राम देखो, ये बेचारा ज़्यादा रिस्क तभी ले रहा है जब रिटर्न भी ज़्यादा मिल रहा है कि नहीं। हर आदमी का इनडिफरेंस कर्व ऐसा नहीं होगा। कुछ लोग जो बहुत ही रिस्क टेकर होते हैं, हो सकता उनका इनडिफरेंस कर्व ऐसा हो, और कुछ जो डरपोक प्राणी होते हैं, हो सकता उनका इनडिफरेंस कर्व थोड़ा फ्लैट हो, राइट। तो हर एक इन्वेस्टर को अपना अपना इनडिफरेंस कर्व आइडेंटिफाई करना है कि how much return he wants for how much risk. अब हम क्या करेंगे, एफिशिएंट फ्रंट, एफिशिएंट फ्रंटियर और इनडिफरेंस कर्व को एक साथ लेकर आते हैं। पहला डायग्राम एफिशिएंट फ्रंटियर का था, दूसरा डायग्राम इनडिफरेंस कर्व का था। अगर मैं इनडिफरेंस कर्व को एफिशिएंट फ्रंटियर के ऊपर सुपर इंपोज कर दूं तो फिर पर्टिकुलर इन्वेस्टर के लिए कौन सा पोर्टफोलियो बेस्ट है वो हमें पता समझ में आ जाएगा। इज इट राइट? क्योंकि अभी हमारे पास चार ऑप्शन है, ए बी सी डी। तो ये जो इन्वेस्टर जिसका इंडिफरेंस कर्व आपको दिया हुआ था उसको हमने क्या किया, वो एफिशिएंट फ्रंटियर के ऊपर सुपर इम्पोज कर दिया, दोनों डायग्राम मर्ज कर दिए। अब आपको ध्यान से देखना है और बताना है कि ये पर्टिकुलर इन्वेस्टर जिसका ये इंडिफरेंस कर्व दिया हुआ है वो कौन सा पोर्टफोलियो सिलेक्ट करेगा, ए या बी या सी या डी। ई और एफ बाहर है खेल के, ये दोनों तो इनएफिशिएंट है, बाहर निकलो इनएफिशिएंट वालों। ए बी सी डी, तो आप देखेंगे सी जो है वो इंडिफरेंस कर्व वन पे है और यहाँ ए है, मान लो ए को मैं यहाँ लिख देता हूँ, तो ए और सी इंडिफरेंस कर्व नंबर वन पे है और जो बी है वो इंडिफरेंस कर्व टू पे है। आप बोलेंगे सर इंडिफरेंस कर्व टू पे तो एक्स भी है और हो सकता है यहाँ पे इंडिफरेंस कर्व पे कोई वाई भी हो, तो वाई क्यों नहीं सिलेक्ट कर रहे हैं? एक बच्चे ने मेल पे सवाल पूछा था कि एक्स क्यों नहीं सिलेक्ट किया। पहले क्लास में सुना करो, टीचर कुछ बोल रहा है तो उस समय तो इंस्टाग्राम में घुसे रहते हो। ये जो पोर्टफोलियो है उसकी यूनिवर्स इसी दायरे में है, यानी जो एक्चुअल पोर्टफोलियोज हैं वो इसके अंदर है। जितने भी दुनिया में पोर्टफोलियोज हैं उनका रिस्क और रिटर्न इसी एरिया के अंदर में है।
X is option.
क्या एक्स उस एरिया के अंदर में है? नहीं। क्या वाई उस एरिया के अंदर में है? नहीं। यानी एक्स क्या है और वाई क्या है?
Alpha.
X and Y are imaginary portfolios. Imaginary मतलब ऐसा कोई पोर्टफोलियो एग्जिस्ट नहीं करता। जितने थे, जितने कॉम्बिनेशन थे, उन सबको हमने ग्राफ पे लाया तो उनका एरिया क्या है, ये जो मैंने अभी, अ, येलो बैकग्राउंड से शेड किया है उसमें ही सारे पोर्टफोलियो, एक्चुअल पोर्टफोलियो उसके अंदर है, उसके बाहर सिर्फ इन्वेस्टर की एक इमेजिनेशन है, ख्याली पुलाव है, काश कोई एक्स जैसा होता, काश कोई वाई जैसा होता, ऐसा कुछ नहीं है। तो एक्स और वाई भी हमारे डिस्कशन से बाहर हो गए। अब तुमको बताना है ए बी सी डी में, तो हम क्या करेंगे, जो हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व पे होगा और जो अटेनेबल भी होगा, यानी वैसा कोई पोर्टफोलियो एग्जिस्ट भी करना हो चाहिए, तो B is on efficient frontier, एक कंडीशन है, it should be on efficient frontier.
Yes.
पहली कंडीशन है it should be on efficient frontier. आपकी मॉड्यूल में इतना डिटेल में नहीं लिखा हुआ है क्योंकि ए बी सी डी चारों एफिशिएंट फ्रंटियर पे है, बट फिर भी हम ए सी और डी को सिलेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि सेकंड कंडीशन भी फुलफिल होनी चाहिए। सेकंड कंडीशन क्या है? Plus second condition, it should be on, it should be on highest possible attainable, highest possible attainable indifference curve. तो दोनों कंडीशन सिर्फ बी सेटिस्फाई कर रहा है हमारे डायग्राम में। बी इंडिफरेंस कर्व पे भी है, एफिशिएंट फ्रंटियर पे भी है, लेकिन it is on the highest possible attainable indifference curve. X या वाई इमेजिनरी पोर्टफोलियो है, A C D efficient frontier पे तो है लेकिन लोअर इंडिफरेंस कर्व पे है, तो हमें हायर इंडिफरेंस कर्व पे जाना है। अगर हमें चार किलो आटा और दो किलो गेहूँ मिल रहा है तो मैं क्यों तीन किलो आटा और एक किलो चावल लूंगा? Is it right? Higher indifference curve gives more satisfaction. तो हमारा ये जो पर्टिकुलर इन्वेस्टर उसके लिए बी सूटेबल है, हो सकता है किसी के लिए सी सूटेबल हो, हो सकता है किसी के लिए ए सूटेबल हो, डिपेंडिंग अपॉन कि उसका इंडिफरेंस कर्व का, अ, शेप कैसा है। तो ये जो डायग्राम आपने देखा इसमें हमने रिस्की स्टॉक्स को कंसीडर किया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, उसमें रिस्क फ्री सिक्योरिटीज को भी हम इंक्लूड करेंगे। अब हम उसमें रिस्क फ्री सिक्योरिटी को भी इंक्लूड करेंगे। तो अपने नेक्स्ट पैराग्राफ पे आइए जहां पे लिखा हुआ है inclusion of risk free security in the portfolio, नीचे दिख रहा है क्या, या नेक्स्ट पैराग्राफ में थर्ड वाले डायग्राम के नीचे। तो रिस्क फ्री सिक्योरिटी ऐड करने से हम पोर्टफोलियो का रिटर्न और भी इंक्रीज कर सकते हैं। By adding risk free security we can further increase the return on the portfolio. Risk free security will provide a minimum guaranteed return with no fluctuation and hence no risk. ठीक है। Such a portfolio, such a portfolio means a risk free security plus efficient portfolio plus efficient portfolio A B C D जो भी था will give an investor a higher level of satisfaction and he can increase his return. वो हम एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगा numerically. By including risk free security you can further increase your return.
एनी क्वेरी? तो अभी हमने क्या किया, अब डायग्राम देखना, ये डायग्राम आपकी बुक में भी है, ये चौथा डायग्राम है। तो ये वाली लाइन एफिशिएंट फ्रंटियर है, ये मैंने नीचे का वो बाकी हटा दिया, उसकी अभी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये एफिशिएंट फ्रंटियर है, और हमने जब रिस्क फ्री सिक्योरिटी ऐड किया तो efficient portfolio plus risk free security will become now a straight line. The combination of risk free security and efficient portfolio will become a straight line rising upward starting from risk free return. तो अब आपको जीरो रिस्क पे भी कितना रिटर्न मिलेगा? आरएफ तो मिलेगा ही। और ये लाइन ऊपर जा रही है, इस लाइन को हमने एक नाम दिया है, क्या नाम दिया है? Capital market line. तो तुम्हारे नन्हे छोटे जीवन में, छोटा तो नहीं कहेंगे, फाइनल में पहुंच गए तो कुछ कुछ लोग तो शादीशुदा भी हो जाते हैं, तो तुम्हारे जीवन में इंटर वालों तक नन्हे मुन्ने ठीक है, तुम्हारे इस जीवन में एक और लाइन का आज आगमन हुआ है, कैपिटल मार्केट लाइन। पहली वाली लाइन कौन सी थी? सिक्योरिटी मार्केट लाइन, दूसरी कैरेक्टरिस्टिक लाइन, तीसरी कैपिटल मार्केट लाइन। तो अभी सिर्फ डायग्राम को देखते रहना है और मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा जो बाद में नीचे लिखी हुई है, मैं पढ़ दूंगा। Capital market line shows the relationship between risk and expected return. Simple है, but here risk is measured by standard deviation. Here the risk is measured by standard deviation. Security market line याद होगा, उसमें risk is measured by beta, हाँ beta. Then second thing, this line tells you that higher the risk, higher the expected return, lower the risk, lower the expected return. यानी अगर आपको हायर रिटर्न चाहिए तो आपको हायर रिस्क लेना होगा, और अगर आपको कम रिस्क लेना है तो कम रिटर्न से संतुष्ट करना पड़ेगा। Therefore this capital market line is a trade off between risk and return. Trade off मतलब ट्रेड ऑफ, ट्रेड ऑफ का मतलब है कि अगर आपको हायर रिटर्न चाहिए तो आपको हायर रिस्क लेना पड़ेगा, कम रिस्क लेना है तो कम रिटर्न से संतुष्ट होना पड़ेगा। एक चाहिए तो दूसरे पे आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। जैसे तुम्हें अभी पढ़ाई करनी है तो तुम बाहर की दुनिया नहीं इंजॉय कर पा रहे हो, तो ट्रेड ऑफ है। तो तुम मान लो बाहर की दुनिया एंजॉय कर रहे हो तो पढ़ाई नहीं कर पा रहे हो, तुम सोचोगे मैं पढ़ाई भी करूं और बाहर की दुनिया भी एंजॉय करूं, तो दोनों एक चीज़ एक साथ नहीं हो सकती है। आप चाहेंगे कि रिस्क भी ना लूं और रिटर्न भी पूरा मिले, ऐसा पॉसिबल नहीं है। That is called trade off. So capital market line shows you trade off between risk and return. और आप जरा ये जो लाइन है यहाँ से गुजरती है टेंजेंट होकर, इसको काट के नहीं गुजारना है, ठीक है। When you draw this line it is to be, it is tangent. Tangent का मतलब सिर्फ एक पॉइंट पे वो टच करते हुए वो निकलेगी। And this point of tangency, अपनी बुक में लिखना आपको, is called market portfolio. तो जहां पे capital market line is tangent to the efficient frontier, that point is called market portfolio. ठीक है। तो अगर आपको रिटर्न बढ़ाना है, सपोज पहले यहाँ पर थे, देखो स्क्रीन पे ये ब्लैक डॉट दिख रहा है जो मैंने अभी लिखा, सिर्फ एफिशिएंट पोर्टफोलियो में पैसा लगाते तो इतना मिलता, but with risk free return आपका रिटर्न बढ़ गया ना थोड़ा सा। यहाँ पर भी देखना, पहले आपको इतना मिल रहा था, लेकिन रिस्क फ्री सिक्योरिटी को इंक्लूड करने से आपका रिटर्न और बढ़ जाएगा, तो you can increase your return. ये वाला जो पोर्शन है before the tangency, here we are investing, लिखेंगे यहाँ पे investment in risk free asset. और ये जो पोर्शन है टेंजेंसी के बाद वाला, here we are borrowing at risk free return. यानी अगर आपको रिटर्न बढ़ाना है, मार्केट पोर्टफोलियो से भी ज़्यादा रिटर्न प्राप्त करना है, तो क्या करना होगा? बोरो करो और मार्केट में इन्वेस्ट करो, बोरो करो और एफिशिएंट पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करो, इससे आपका पोर्टफोलियो का रिटर्न और बढ़ जाएगा। हाँ, आपका रिस्क भी बढ़ेगा, रिस्क भी बढ़ेगा, बट आपका रिटर्न भी बढ़ेगा। All portfolio, all portfolio on capital market line are efficient portfolio. All portfolio on capital market line are efficient portfolio. Capital market line is a combination of risk free security and efficient portfolio. Efficient portfolio का correlation with market is always one.
क्या याद रखना है, बुक में लिख दिया मैंने, एफिशिएंट पोर्टफोलियो का correlation with market is always 1। और एक बात, efficient portfolio has only systematic risk, efficient portfolios do not have unsystematic risk. That means total risk of efficient portfolio is equal to systematic risk. फिर तुम बोलोगे सर इतनी बात याद ही नहीं रहती है, तो मैंने क्या किया, आपके भरोसे कुछ छोड़ा ही नहीं है, सब वहाँ लिख दिया है। तो ऊपर जो डायग्राम उसके नीचे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान में रखना। अगर आपको कैपिटल मार्केट लाइन पे थियरी लिखने पूछा जाए तो पहला पॉइंट है it is the risk return trade off in the capital market. Higher risk लोगे तो ही हायर रिटर्न मिलेगा, कम रिस्क लोगे तो कम रिटर्न मिलेगा। तो हायर रिटर्न की उम्मीद रखने वालों तुम्हें हायर रिस्क भी लेना पड़ेगा। और जहां पर ये कैपिटल मार्केट लाइन टेंजेंट है to the efficient frontier, that point is called market portfolio. Okay, next point, all the portfolios are efficient portfolio on CML. There is no diversifiable risk. There is no diversifiable risk मतलब systematic risk ही total risk है, unsystematic risk zero है. Okay, therefore the expected return of any portfolio along CML is a function of the total risk of the portfolio. मतलब total risk is equal to systematic risk. और इस लाइन का ये भी मतलब है जितना रिस्क बढ़ेगा उतना आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न बढ़ेगा, जितना रिस्क बढ़ेगा उतना एक्सपेक्टेड रिटर्न बढ़ेगा। नेक्स्ट थिंग याद रखना है, every portfolio on a CML is an efficient portfolio. CML only comprise of efficient portfolio. Next thing ध्यान में रखना है कि जो correlation of efficient portfolio with the market portfolio is always one, always one. अब नीचे आते हैं, वहां पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखा हुआ है, ध्यान देंगे। C in CML X axis represents risk which is measured by standard deviation and Y axis represents expected return. All portfolios lying along CML will dominate. Sir इसका मतलब क्या है, ये तो हमने कल ही बताया था। All portfolios lying along CML will dominate मतलब इससे बेहतर और कोई पोर्टफोलियो नहीं हो सकता फॉर द गिवन रिस्क और फॉर द गिवन रिटर्न। मतलब उस रिस्क पे ये सबसे बेस्ट रिटर्न देगा और उस रिटर्न पे इसका रिस्क सबसे लोवेस्ट होगा, बाकी कोई भी पोर्टफोलियो इससे बेटर नहीं हो सकता।
CML expresses the equilibrium pricing relationship between expected return and standard deviation for all efficient portfolios along the line. So what is CML? It shows you the relationship between risk and expected return for efficient portfolios. Okay, अब नीचे आप देखना एक डायग्राम बना, उसमें थोड़ी मिस्टेक है, उसको सुधारना है। ये डायग्राम आपकी बुक में भी है, पैराग्राफ 55 के नीचे। ये स्टार्टिंग पॉइंट आर एफ होगा, आर एफ, तो वो थोड़ी ऊपर चले गई है वो लाइन, उसको पकड़ के नीचे लाओ और आर एफ से उसको ऊपर खींचना है। Is it right? उसको आर एफ से इस तरह खींच के लेके जाना है। वो वाली लाइन कट कर दो और अपने से एक रेड पेन से या ब्लू पेन से ड्रॉ कर दो। कई बार टाइपिंग करते समय ऊपर नीचे हो जाता है, ऐसा गुस्सा नहीं करना है, ठीक है, इंसान से भूल होती है। तो ये लाइन कहाँ से स्टार्ट होगी? आर एफ से। अगर रिस्क जीरो है तब भी कितना मिलेगा? आर एफ। और जैसे जैसे रिस्क बढ़ेगा आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न लीनियरली बढ़ेगा, स्ट्रेट लाइन। ओके, तो मान लो अगर मेरा रिस्क यहाँ पर है तो इतना रिस्क फ्री रिटर्न है और इतना रिस्क प्रीमियम है। तो जैसे जैसे आपका रिस्क बढ़ेगा रिस्क प्रीमियम बढ़ेगा, एक्सपेक्टेड रिटर्न बढ़ेगा। Is it right? अब जरा ध्यान से देखना, एक कॉन्सेप्ट है slope of CML. Sir slope का मतलब क्या होता है? मैथ्स में पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो आज सुन लेना। Change in Y axis, short में लिख रहा हूं मैं, upon change in X axis. और इसका मतलब है कि अगर एक्स एक्सिस वाला वेरिएबल एक यूनिट से चेंज होता है तो वाई एक्सिस वाला वेरिएबल कितने यूनिट से चेंज होगा। Is it right? ये फॉर्मूला मैं खुद ही डिराइव कर लेता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल पहले मैं यहाँ जीरो पे था तो रिटर्न कितना था? आर एफ। अब मेरा रिस्क बढ़ गया, यहाँ से यहाँ पहुँच गए तो रिटर्न भी बढ़ गया, तो E R minus R F is the change in Y axis.
Yes.
और डिनोमिनेटर में क्या चेंज हुआ? Sigma, zero versus sigma, sigma minus zero, sigma ही हुआ ना। तुम बोलो तो मैं लिख देता हूँ सिग्मा माइनस ज़ीरो, अगर जिद करते हो तो लिख सकते हैं। तो ये एक फॉर्मूला बन गया। और एक चीज़ आप, आप मुझे बताना, अगर मान लो, अगर मान लो एक स्टॉक का रिस्क यहाँ है, एक का रिस्क यहाँ है, एक का रिस्क यहाँ है, तो क्या इनका स्लोप सेम रहेगा या डिफरेंस, डिफरेंट रहेगा? मान लो एक स्टॉक यहाँ पे है, एक स्टॉक यहाँ पे है, तो इनका ये जो रेशियो है, रेशियो वो सेम रहेगा। सारे एफिशिएंट पोर्टफोलियो का स्लोप सेम होता है। क्यों? अभी क्यों समझाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये ज्योमेट्री का काम हो जाता है। बचपन में ज्योमेट्री में हमने पढ़ा होगा, ज्योमेट्री की क्लास गए थे, वहाँ पर टीचर बताते थे, मान लो ये एक ट्रायंगल है, ठीक है, और मान लो ये एक दूसरा ट्रायंगल है, एक छोटू ट्रायंगल, एक बड़ा ट्रायंगल, लेकिन दोनों की ओरिजिन एक ही जगह से हो रही है। इसको हम बोलते हैं परपेंडिकुलर। याद आया? इसको क्या बोलते थे? बेस। इसको क्या बोलेंगे? परपेंडिकुलर। इसको क्या बोलेंगे? पूरे को base. Let us call it P one B one, P two B two. तो मैं पूछना चाहता हूं, क्या P one by B one will be equal to P two by B two? अब अगर आपने स्कूल में ट्वेल्थ में ज्योमेट्री की क्लास पढ़ी होगी तो वहाँ पर आपके टीचर ने आपको बताया होगा the perpendicular to base ratio for all the triangles having common angle will be same. याद आया कुछ? तो यहाँ भी तो मैं वही कर रहा था, मैंने कहा एक ये ट्रायंगल है, एक ये ट्रायंगल है, एक ये है, तो इन सब का ये रेशियो तो बराबर ही आएगा। तो slope of all the efficient portfolio will be same, which means change in y axis upon change in x axis. तो एक और फॉर्मूला ऐड कर लेना जिसको मैंने अभी बहुत डिटेल में आपको समझा दिया। ये हो गया स्लोप ऑफ सी एम एल का फॉर्मूला। ओके, उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़ेंगे, expected return under C M L.
Expected return under CML. तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या है? आर एफ, क्योंकि हमारा स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? आर एफ, याद है? और उसके बाद risk premium, risk premium under capital market line is R M minus R F into sigma P upon sigma M. अब जरा ध्यान से देखेंगे तो क्या पाएंगे, आर एम फिक्स्ड है, आर एफ फिक्स्ड है, सिग्मा एम फिक्स्ड है, ये भी आर एफ फिक्स्ड है। हर एक पोर्टफोलियो के लिए ये जो चार आइटम जिसको मैंने हाईलाइट किया वो तो सेम रहेगा, सिर्फ क्या बदलेगा, सिग्मा पी बदलेगा। Portfolio A B C D जितने भी होंगे उनका सिग्मा पी डिफरेंट होगा। तो ऑफ कोर्स जाहिर सी बात है कि सिग्मा पी जिसका ज़्यादा होगा इस फॉर्मूले में उसका प्रीमियम ज़्यादा होगा, तो उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न भी ज़्यादा होगा। ओके, तो ये आपका फॉर्मूला, इसको आप ऐसे भी लिख लो, वहाँ पे राइट साइड में थोड़ी जगह है, R F plus R M minus R F upon sigma M. क्या मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ? आपको कोई आपत्ति है? कोई आपत्ति है? नहीं। Is it right? और ये जो R M minus R F upon sigma M है, can we call it as slope of C M L? Slope of C M L अभी पढ़ा ना आपने, R minus R F upon sigma. तो मार्केट हो या कोई भी हो, स्लोप तो सबका सेम होगा, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। यानी एग्जाम में आपके पास समय कम है, स्लोप ऑफ सी एम एल निकाल लो पहले और फिर उसको R F plus slope of C M L into sigma P कर दो, काम जल्दी हो जाएगा। ये भी लिख लो वहाँ पे। दूसरी बात है कि आपको हर तरह से क्वेश्चन को समझना है। इंस्टीट्यूट वाले आपको मान लो ये तीन वेरिएबल ही दे दिया डायरेक्टली इन द एग्जाम, ठीक है, और पूछ रहा है find out the expected return under C M L. तुम सोच रहे हो फॉर्मूला तो कुछ और ही क्लास में सर ने दिया था, ये तो कुछ और ही इंटर दिया हुआ, तो ये सेम है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को देखकर क्या लगता है कि जो एक्सपेक्टेड रिटर्न है it is a sum of two numbers, एक रिस्क फ्री रिटर्न और एक रिस्क प्रीमियम। जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा होगा उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा होगा। So what differentiates the two portfolio, the respective standard deviation, और कुछ नहीं। उनके रिटर्न के डिफरेंस होने का कारण क्या है? उनका स्टैंडर्ड डेविएशन।
नेक्स्ट कुछ पॉइंट्स लिखे हैं जो थियरी क्वेश्चन या एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए काम आ सकता है। CML pricing holds good only for efficient portfolio. CML बोलता है मैं सिर्फ किसके साथ डील करता हूं? एफिशिएंट पोर्टफोलियो के साथ, मैं इनएफिशिएंट पोर्टफोलियो के साथ डील नहीं करता। ठीक है, इनएफिशिएंट पोर्टफोलियो के साथ कौन डील करता है? सिक्योरिटी मार्केट लाइन, उसमें सब आ जाते हैं। सिक्योरिटी मार्केट लाइन बोलता है मैं कोई भेदभाव नहीं करता, तुम एफिशिएंट हो या इनएफिशिएंट हो, तुम्हारा एक्सपेक्टेड रिटर्न मैं निकाल के दूंगा। सीएमएल बोलता है मैं थोड़ा एरिस्टोक्रेटिक हूँ, एलिट क्लास हूँ, मैं सिर्फ उनको हैंडल करता हूँ जो एफिशिएंट है, इनएफिशिएंट वाले मेरे पास नहीं आना है, मुझे इनएफिशिएंट लोगों से सख्त नफरत है, इसका कहना है, मेरा नहीं। For efficient portfolio lying along CML, their total risk represent their systematic risk, since all unsystematic risk has been diversified. तो इसका मतलब है total risk is equal to systematic risk. मैं इसको प्रूव भी करके दिखाना चाहता हूं। सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला क्या है? कोरिलेशन इनटू सिग्मा एस। याद आया क्या? दो तीन दिन पहले किया था। कोरिलेशन अगर वन हो, क्योंकि इनका कोरिलेशन वन होता है मार्केट के साथ, अगर इनका कोरिलेशन वन हो तो बचा क्या? Sigma S equal to sigma S. तो मैथमेटिकली मैंने अभी आपके सामने प्रूव किया कि क्यों अगर कोरिलेशन विथ मार्केट वन हो तो total risk and systematic risk will be same, right. अब आपको नोटबुक निकालना होगा। सर क्यों? मैं आपको एक नोट लिखवाऊंगा, relationship between CML and SML. Book में नहीं है, सब कुछ बुक में लिखने से क्या है, स्टूडेंट फिर थोड़ी देर के लिए वीडियो ऑन करके इधर उधर घूमने चला जाता है, ठीक है, तो उनको भी तो जमाए रखना है। कुछ लोग फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं, करो, लिखना पड़ेगा, तो फास्ट फॉरवर्ड से होगा नहीं। Relationship between CML and SML, तो ये मैंने डिस्कवरी की है रिसर्च करते करते कि ये सीएमएल और एसएमएल के बीच क्या कनेक्शन हो सकता है। तो पहले लिखना first point, expected return under CML. जितना आप डीप में जाओगे उतना अच्छा है। तीस मार्क का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में कुछ भी आ सकता है, ओके, और वो तीस मार्क पूरे आपके तीस में से तीस आ सकते हैं अगर आपके पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर है।
जो लोग सिर्फ स्टडी मॉड्यूल को ही अपनी गीता समझ लेते हैं उनको नुकसान होगा। मॉड्यूल में आपके पोर्टफोलियो में कुछ पचालीस, चालीस से पचास क्वेश्चन के बीच में होते हैं और हम लोग 150 क्वेश्चन कराते हैं, तो वो डिफरेंस है।
Yes.
फिर लिखना एक्सपेक्टेड रिटर्न अंडर एसएमएल, कुछ याद आया क्या? एसएमएल यानी CAPM, RF plus beta into expected return on market minus risk free return.
Yes.
मैंने सेम टर्म यूज किया ताकि आपको समझ में आए। आप सिर्फ आरएम भी लिख सकते हैं। बीटा का फॉर्मूला याद है?
And no.
बीटा का formula
Nine five.
R into sigma P upon sigma M, बोलो हाँ।
Yes.
तो अब आप दोनों फॉर्मूले को ध्यान से देखो, आप भी ध्यान से देखो, ये फॉर्मूले को और इस फॉर्मूले को, दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या डिफरेंस आपको नजर आ रहा है? चलो बचपन में मैच वाला खेलते थे ना, क्या क्या सेम है क्या क्या डिफरेंट है, तो आज वही खेलेंगे। आर एफ कॉमन है, R M minus R F भी है, sigma P by sigma M भी है,
Mm. Four
सिर्फ कोरिलेशन यहाँ पर एक्स्ट्रा है, यानी दोनों फॉर्मूले में कोरिलेशन का डिफरेंस है। और अगर कोरिलेशन वन हो तो क्या करेंगे, तो फिर दोनों फॉर्मूला सेम हो जाएगा। लिखिए नीचे, for efficient portfolio, for efficient portfolio R is equal to one, for efficient portfolio R is equal to one, and putting the value of R, and putting the value of R in SML equation, and putting the value of R in SML equation, we will get, we will get, तो नीचे इक्वेशन लिखना RF equal to 1 into sigma P By sigma M into R M minus R F. तो दोनों इक्वेशन सेम हो गए। क्या हम ये कह सकते हैं अब ये दोनों सेम हो गए? तो फाइनली हमारा कंक्लूजन क्या निकला? कंक्लूजन ये निकला expected return is same under C M L and S M L when R is equal to 1। अगर R is equal to 1 होगा तो C M L and S M L will be same, correct? अगर R is equal to 1 होगा तो CML और SML के फॉर्मूले से सेम आंसर आएगा। Therefore last line, CML is a special case of SML. CML is a special case of SML. SML में कोई भी कोरिलेशन हो सकता है, CML में सिर्फ 1 हो सकता है। तो SML, CML is a special case of SML, applicable only for efficient portfolio. ठीक है, तो अगर आपके एग्जाम में एमसीक्यू आ गया, when will CML and SML give you same expected return, when correlation is equal to 1, और नीचे में चार पांच ऑप्शन देंगे, when correlation is plus 1, minus 1, 0, they will never be equal, they will always be equal. तो स्टूडेंट क्या करेगा, जिसने ये वाला लाइन पढ़ा है वही लिख पाएगा, when R is equal to 1 तो दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न सेम आएगा। नीचे लिखेंगे how to derive the formula of CML। एक और लिखवा, लिखना है, फॉर्मूला तो मैंने आपको दे दिया, स्टूडेंट का कहना है कि आपने फॉर्मूला दिया लेकिन ये फॉर्मूला आया कैसे, जो फॉर्मूला एक्सपेक्टेड रिटर्न का मैंने लिखा था ना, तो अभी हम क्लास में उस फॉर्मूले को आपके सामने डिराइव करेंगे ताकि तुम्हें सेटिस्फैक्शन मिले। How to derive the formula of CML, how to derive the formula of CML लिखना। हमने क्या पढ़ा है कि correlation is 1, correlation is 1, और अगर कोरिलेशन 1 है, अगर कोरिलेशन 1 है तो what is the portfolio risk, weighted average risk. If correlation is 1, portfolio risk is weighted average risk. बोलो हाँ, लिखिए standard deviation equal to weighted average risk when R is equal to 1, R stands for correlation. ठीक है, मेरे पोर्टफोलियो में दो आइटम है, एक रिस्क फ्री आइटम है और एक मार्केट पोर्टफोलियो है।
एक रिस्क फ्री है और एक मार्केट पोर्टफोलियो है, तो उस केस में सिग्मा पी क्या होगा? सिग्मा पी क्या होगा?
Weight of
Weight of risk free asset into sigma of risk free item plus weight of market portfolio into sigma of the market portfolio. Is it right? अगर कोरिलेशन वन है तो इक्वेशन बनता है। अब इसमें आप मुझे बताना what is the standard deviation of the risk free asset, what is the standard deviation of the risk free asset? Risk free asset government bond का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना होता है? जीरो, क्योंकि वो हिलता ही नहीं है। वो आज भी छः परसेंट देगा, पाँच साल बाद भी छः परसेंट देगा, ठीक है। मतलब जो एक बार वादा किया है गवर्नमेंट ने वही मिलेगा। मार्केट कितना भी ऊपर नीचे जाए, गवर्नमेंट का रिटर्न फिक्स्ड है, तो उसका स्टैंडर्ड डेविएशन जीरो है। तो अगला लाइन होगा W R F into zero plus W M into sigma R M. तो can I say sigma P of efficient portfolio, लिखो sigma P is equal to W M into sigma R M.
W L
Can I say, can I say W M is equal to, W M is equal to
sigma
sigma P upon sigma R M. एक तरह से आपका एक और फॉर्मूला आ गया है। अगर मान लो आपको एफिशिएंट पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने दिया जाए तो आप W M into sigma R M से भी उसको निकाल सकते हैं। तो ये हो गया मेरा W M equal to sigma P upon sigma R M. रुको, अभी ख़त्म नहीं हुआ है, इसको मैं यहाँ लिखूंगा point number A, point number A लिख दो, उसको मुझे नीचे यूज़ करना है। दूसरा चीज आपने डे वन से पढ़ रखा है, portfolio return is weighted average return, तो लिखना expected return of portfolio equal to, expected return of portfolio equal to W R F into R F plus W M into R M. मान लो मेरे पोर्टफोलियो में दो आइटम है, डब्ल्यू आर एफ है, डब्ल्यू एम है, इसका टोटल वेट कितना होता है? One. Can I replace, can I replace W R F by one minus W M?
Yes.
क्योंकि अगर दोनों का वेट मिलाकर वन है तो W R F will be one minus W M. तो मैंने क्या किया, डब्ल्यू आर एफ से छुट्टी पाने के लिए उसकी जगह one minus W M into R F plus W M into R M कर दिया। इसीलिए मैं क्लास में फॉर्मूला डिराइव करता नहीं हूँ, क्योंकि फिर बहुत कॉम्प्लेक्सिटीज आती हैं, स्टूडेंट सोचता है अरे क्या चल रहा है, नहीं बताओ तो परेशान, बताओ तो कुछ लोग परेशान।
कुछ लोग बेचारे मैथमेटिकली चैलेंज्ड होते हैं, समझे? ये भी एक प्रकार का चैलेंज है, मैथमेटिकली चैलेंज। बेचारा अगले स्टेप में सोच रहा अब ये कैसे आ गया। दाढ़ी वाले दाढ़ी खुजला रहे हैं, बगैर दाढ़ी वाले सिर खुजला रहे हैं। तो आप मल्टीप्लाई करो ना, R F into one R F, R F into W M minus W M into R F, और इसको मैंने फ़िलहाल छेड़ा नहीं है। अब आप इन दोनों में से कुछ कॉमन दिख रहा है क्या? डब्ल्यू एम कॉमन दिख रहा है, तो डब्ल्यू एम जो कॉमन है उसको मैंने कर दिया, अ, ब्रैकेट के बाहर, और ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे R M minus R F. समझ में आया? R M minus R F,
Yes.
ये वाला आर एम ले लिया और ये वाला माइनस आर एफ ले लिया। Is it right? W M common है। अब देखो डब्ल्यू एम की वैल्यू आपने ऊपर यहाँ पे लिखी रखी है, क्या मैं इसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दूं? अगर मैं डब्ल्यू एम की जगह डब्ल्यू एम की जगह R F plus R M minus R F into sigma P upon sigma R M लिखूं तो कोई दिक्कत है? नहीं है। अब आपकी बुक में देखो सेम फॉर्मूला है, तो फॉर्मूला डिराइव करना कोई बुरी बात नहीं है, कर सकते हैं। तो अब आपको इस फॉर्मूले में भी कुछ चीज़ें हाईलाइट कर लेनी चाहिए। एक तो ये फॉर्मूला है, एक दूसरा अगर आपके पास दोनों का वेट और दोनों का रिटर्न दिया हुआ है तो इतनी मेहनत नहीं करनी है, सीधा सीधा वेटेड एवरेज रिटर्न लेना है। अगर आपको रिस्क फ्री एसेट का वेट और रिस्क फ्री एसेट रिटर्न दिया है, मार्केट पोर्टफोलियो का वेट और मार्केट पोर्टफोलियो का रिटर्न दिया है, तो आप वेटेड एवरेज भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, अगर आपको एफिशिएंट पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डिविएशन निकालना है तो sigma P is equal to W M into sigma R M. तो ये जो हाईलाइटेड नंबर्स हैं they are also formula. Standard deviation of efficient portfolio W M into sigma R M. Expected return या तो आप वेटेड एवरेज रिटर्न से निकाल सकते हैं या फिर जो हमारा मेन फॉर्मूला हमने सीखा बुक में R F plus R M minus R F into sigma P upon sigma M, right. एक मैं आपको एग्जाम्पल लिखवाऊंगा। सी एम एल पे हमारी बुक में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है सर, क्यों? इंस्टीट्यूट की बुक में भी नहीं है, इंस्टीट्यूट की बुक में एक भी नहीं है। मैं फिर भी आपको दो करवाऊंगा। और एग्जाम में भी पिछले 25 साल का मेरा अनुभव है, जब मैं स्टूडेंट था और जब मैंने पढ़ाना चालू किया, कुल मिला के आज तक, आज तक एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आया है, लेकिन आरटीपी में आया है, इसलिए मैं पढ़ा, पढ़ा रहा हूँ। आरटीपी से मैंने सारे नोट्स भी बनाए हैं ये। तो लिखेंगे कंसिडर द सीएमएल वर्ल्ड, ये पूरा नोट्स भी एक आरटीपी में आया था। कंसिडर द सीएमएल वर्ल्ड, अब आरटीपी में आया तो एग्जाम में भी आएगा। Consider the CML world in which RF equal to 6%, RM equal to 15%, sigma M equal to 10%। ठीक है, फर्स्ट लिखना point one, compute risk, risk into bracket standard deviation and expected return of various combination of market portfolio and risk free asset and various combination of market portfolio and risk free asset. तो ये एक ही क्वेश्चन एक्चुअली। सेकंड लिखना हो तो लिख दो, ड्रॉ द ग्राफ, उसका ग्राफ भी बना के आपको दिखाएंगे। अभी अगर आपको रिस्क लेना निकालना हो तो उसके लिए हमने एक फॉर्मूला देखा था अभी थोड़ी देर पहले, W M into sigma R M था, याद है क्या? और एक्सपेक्टेड रिटर्न का एक सिंपल फॉर्मूला है जिसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, weight of risk free asset into risk free return plus weight of market portfolio into market return. आपको आर एफ भी दिया हुआ है, आर एम भी दिया हुआ है, और वेट जो है वो आपको अलग-अलग वेट पे सॉल्व करना है। Compute risk and return of various combination. Various combination मतलब आपके ऊपर है, आप चार पांच अलग-अलग वेट लेकर सॉल्व कर सकते हैं। Is it right? और बाद में डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो आप देखेंगे ये डायग्राम एक राइजिंग लीनियर कर्व बनेगा। तो लिखिए calculation of standard deviation and return of the portfolio. एक क्वेश्चन मुझे ये मिला, वो मैं करवा रहा हूँ। इस सीएमएल पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, फिर भी आपको एक बेसिक आइडिया आ गया और कभी एग्जाम में कुछ आ गया तो आप हैंडल कर पाओगे।
चार कॉलम ड्रॉ करेंगे, weight of market, weight of risk free asset, total weight always one आना चाहिए। फिर दोनों का रिटर्न, वेटेड एवरेज रिटर्न निकाल लेंगे और रिस्क, लास्ट कॉलम में हेडिंग लिखना रिस्क, और उसके नीचे उसका कैलकुलेशन होगा जो मैंने अभी आपको बताया, W M into sigma M, बराबर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सपोज ये मार्केट का मैंने वेट लिख दिया zero, point two five, point fifty, point seven five, one, one point two five. तो मुझे बताओ रिस्क फ्री एसेट का वेट कितना होगा?
One
टोटल वन आना चाहिए, one, point seven five, point five, point two five, zero और ये minus point two five, minus यानी बोरो करेंगे और मार्केट पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करेंगे।
point five point five point two five zero
नेगेटिव डब्ल्यू आर एफ मतलब बोरोइंग। तो रिटर्न कितना आएगा? अगर पहला केस में पूरे का पूरा पैसा रिस्क फ्री एसेट पे लगाओगे तो जो रिस्क फ्री रिटर्न होगा वही मिलेगा ना, यानी ज़ीरो रिस्क पे भी छः परसेंट मिलेगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, वेटेड एवरेज रिटर्न निकालना है। मार्केट का रिटर्न मैंने कितना दिया था, दस, पंद्रह, और रिस्क फ्री रिटर्न छः दिया था।
ten fifteen percent
तो fifteen into point two five and six into point seven five कितना आया, एट पॉइंट टू फाइव।
eight point two five
इसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे, fifteen into point five
ten point
plus six into point five, ten point five. उसी प्रकार fifteen into point seven five plus six into point two five, twelve point seven five. Wait, अब इस वाले में कैलकुलेट नहीं करना, पूरे का पूरा पैसा मार्केट में लगा रखा है। पंद्रह, लास्ट वाला केस ध्यान से, fifteen into one point two five और ये नेगेटिव है तो आप six into minus point two five कितना आएगा, fifteen into one point two five minus point two five into six, seventeen point two five आना चाहिए।
seventeen point
जिनको लिखना ये कैलकुलेशन लिख सकते हैं। तो आपने क्या देखा, जैसे जैसे आपका सॉरी रिस्क भी निकाल लेते फिर देखेंगे, जैसे जैसे रिस्क बढ़ेगा रिटर्न भी बढ़ रहा है। पहले वाले केस में रिस्क कितना आएगा, ज़ीरो, क्योंकि आपने डब्ल्यू एम तो ज़ीरो ही है। उसके बाद आपको डब्ल्यू एम यानी ये वाला कॉलम लेना है। सिग्मा एम कितना दिया था मैंने, एट दिया था, टेन दिया था, point two five into ten करना 2.5%, 0.5 into ten five, point seven five into ten seven point five, ten, twelve point five percent. जैसे जैसे रिस्क बढ़ेगा वैसे वैसे रिटर्न भी बढ़ेगा, ठीक है। तो ये अलग अलग वेट पे ये रिटर्न आपको मिलेगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि एक डायग्राम भी ड्रॉ करके दिखा दो, तो ये डायग्राम ड्रॉ कर दीजिए। सिक्स परसेंट से स्टार्ट होगा, सिक्स परसेंट से स्टार्ट होगा और अलग अलग रिस्क नीचे आप लिख सकते हो। Two point five percent, five, यहाँ पे ज़ीरो है, seven point five, ten, twelve point five, fifteen, और रिटर्न आपका बढ़ता जा रहा है। इसमें और कुछ करना नहीं है, ठीक है। Very good. Theory question, differences between capital market line and security market line. ये आपकी स्टडी मॉड्यूल में ये डिफरेंसेस नहीं है, लेकिन ये आरटीपी में आया था, आरटीपी, सोर्स आरटीपी। तो जब आरटीपी में पूछा है तो कभी ना कभी एग्जाम में भी पूछेंगे, ठीक है। तो छह डिफरेंस मैंने लिखे हैं, जितना याद रख सको लिख देना, या कुछ दूसरे टाइप का क्वेश्चन आए एमसीक्यू वगैरह। Following are the differences between CML and SML except the following. तो अब उसमें एक्सेप्ट द फॉलोइंग मतलब चार में से तीन रहेंगे और एक नहीं रहेगा। इस टाइप के रिवर्स क्वेश्चन भी आते हैं। तो सीएमएल जो अभी आपने पढ़ा और जो डायग्राम ड्रॉ किया उसको देखना, it shows linear relationship. Linear मतलब वो डायग्राम स्ट्रेट लाइन था, ये लीनियर, और यहाँ पे आपने सिग्मा लिखा था और यहाँ आपने रिटर्न लिखा। बिटवीन एक्सपेक्टेड रिटर्न, ये आपका expected return and total risk of the efficient portfolio. SML, SML को याद करो, यहाँ बीटा है, यहाँ रिटर्न है और ये आरएफ से स्टार्टिंग कर रहा है। SML depicts linear relationship between expected return and systematic risk यानी beta of all portfolios, whether efficient or inefficient.
Then second, CML assumes well diversified portfolio. तो CML का अजम्पशन क्या है कि इस पोर्टफोलियो में कोई अनसिस्टमैटिक रिस्क नहीं है। अब जो भी रिस्क है सिस्टमैटिक रिस्क है, and systematic risk is equal to total risk. There is no unsystematic risk present in the well diversified portfolio. SML is concerned only with the systematic risk of the security. और यहाँ पे systematic risk is not necessarily equal to total risk. Main difference क्या है, SML में systematic risk is not necessarily equal to total risk, जबकि CML में systematic risk and total risk are same. Important difference number 3, it uses standard deviation as a measure of risk. जब आप डायग्राम ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे डिनो, अ, एक्स एक्सिस में सिग्मा लिखना है, and it uses beta as a measure of risk. Fourth difference, all portfolios lying along CML are efficient portfolio and the inefficient portfolio will lie below the CML. तो जितने पोर्टफोलियो एफिशिएंट है वो CML line पे होते हैं और inefficient portfolio are below CML. जबकि SML shows only those securities which are correctly priced in view of the systematic risk associated with the security. SML कहता है कि जो भी सिक्योरिटी SML line पे है they are correctly priced. ये बोलता है वो एफिशिएंट है, SML बोलता है वो करेक्टली प्राइस्ड है। अगला difference, expected return under CML। अभी अभी आपने देखा R F plus R M minus R F into sigma P upon sigma M, और यहाँ पे R F plus R F minus R M into beta, and beta की वैल्यू है sigma P upon sigma M into R. Is it right? Slope, slope का मतलब change in the variable on Y axis upon change in variable on X axis. तो यहाँ पे स्लोप होगा expected return minus risk free return upon sigma M, या सिग्मा भी लिख सकते हैं बिकॉज स्लोप सबका सेम होता है। और यहाँ पे स्लोप होगा expected return minus risk free return upon beta, क्योंकि यहाँ पर हमने बीटा को एक्स एक्सिस पे लिखा है। ये बताता है कि अगर बीटा एक यूनिट से चेंज होगा तो एक्सपेक्टेड रिटर्न कितने परसेंट से चेंज होगा। ये बताता है अगर स्टैंडर्ड डेविएशन एक परसेंट से चेंज होगा तो एक्सपेक्टेड रिटर्न कितने परसेंट से चेंज होगा। That is called slope of the line. Now this question is from RTP.
और काफ़ी पुराना आरटीपी है, लेकिन ये क्वेश्चन था, ये डिफरेंसेस थे, ये फॉर्मूले थे। क्वेश्चन क्या कहता है? और भी पहले क्वेश्चंस मैं लेता था एक दो और, बट अभी मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे क्वेश्चन मिले ही नहीं इतने समय से। अब आ गया फ्यूचर में तो कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। Expected return from market is 20% RM, standard deviation is 25% sigma M, risk free return is 8% RF. Find market risk return trade off, that is slope. तो इस क्वेश्चन का क्या मतलब है? इस क्वेश्चन का मतलब है आपको R M minus R F upon sigma निकालना है, sigma of the market, that is slope of the capital market line, क्योंकि और कुछ डेटा तो है नहीं हमारे पास। Find expected return of the following efficient portfolio, underline. अब इस पूरे क्वेश्चन में ना सीएमएल कहीं पे भी वर्ड यूज नहीं हुआ है, लेकिन ये हिंट है, ये एफिशिएंट पोर्टफोलियो का मतलब है सीएमएल या R is equal to 1, R equal to 1 करेंगे तो सीएमएल और एसएमएल का आंसर सेम ही आएगा। Whose standard deviations are given, तो ये चार स्टैंडर्ड डिविएशन है, आपको इन चारों स्टॉक का जिनका अलग-अलग स्टैंडर्ड डिविएशन है उनका एक्सपेक्टेड रिटर्न फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो पहला आंसर लिखेंगे, सिर्फ आपको अगर कॉन्सेप्ट पता है, फॉर्मूला पता है तो आसानी से इसको कर पाओगे। Calculation of market risk return trade off, calculation of market risk return trade off in bracket slope of CML, in bracket slope of CML, okay. उसके बाद एक फॉर्मूला लिखना। स्लोप का मतलब है कि अगर स्टैंडर्ड डिविएशन 1% से चेंज होगा तो रिटर्न कितने परसेंट से चेंज होगा। Expected return of the market minus R F upon sigma M, लिख लिया। 20 माइनस 8 अपॉन 25, 0.48। तो 0.48 का इंटरप्रिटेशन क्या है कि if risk changes by Note, if risk changes by 1%, return will change by 0.48%. अब नीचे उन्होंने क्वेश्चन पूछा है, compute the expected return of the following efficient portfolio. लिखेंगे calculation of expected return, calculation of expected return. तीन कॉलम ड्रॉ करेंगे ताकि प्रेजेंटेशन अच्छा लगे, बाकी जिसको जैसे लिखना है लिख सकते हैं, आंसर मैच होना चाहिए। फर्स्ट कॉलम में स्टैंडर्ड डिविएशन, सेकंड कॉलम में expected return under CML. CML question में नहीं लिखा लेकिन एफिशिएंट पोर्टफोलियो लिखा है, तो फॉर्मूला है R F minus R F minus, आप ऐसे लिखो R F plus, sorry R F plus R M minus R F upon sigma M into sigma P. इस तरह लिखने से क्या होगा, ये R M minus R F upon sigma M हमने ऑलरेडी पॉइंट फोर्टी एट कैलकुलेट कर लिया, बोलो हाँ।
Yes.
तो आपको क्या करना है, आर एफ की वैल्यू लिखनी है point forty eight into standard deviation of portfolio से मल्टीप्लाई करना है, तो टाइम कम लगेगा क्योंकि R M minus R F upon sigma M कितना है पॉइंट फोर्टी एट, तो बीच वाला हिस्सा पॉइंट फोर्टी एट है, लिखो फिफ्टीन परसेंट। तो क्या लिखेंगे शॉर्टकट में eight plus point forty eight into fifteen, point forty eight into fifteen plus eight कर लो कैलकुलेटर पे, बोलो जी कितना आया, फिफ्टीन पॉइंट टू आ रहा है। अब ट्वेंटी फाइव पे ट्राई करो, थर्टी पे ट्राई करो, फोर्टी पे ट्राई करो। ट्वेंटी फाइव पे आ रहा है बीस परसेंट, ट्वेंटी फाइव पे बीस परसेंट आ रहा है।
Yes.
अब थर्टी पे करके बताओ, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। थर्टी पे कितना आ रहा है, Twenty two point four, very good.
Twenty-two point four zero.
Forty पे करके बताओ, फोर्टी पे करके बताओ, हाँ जी Twenty seven point two percent, twenty seven point two percent, is it right?
Twenty-seven point two. Twenty-seven point two zero. Yes.
तो जैसे जैसे आपका रिस्क बढ़ रहा है, 15 से 40 हुआ तो एक्सपेक्टेड रिटर्न भी 15.2 से बढ़ के सेवन, 27.2 तक पहुंच गया। Higher the risk higher the return, right. तो ये क्वेश्चन था सीएमएल पे। सीएमएल पे दो क्वेश्चन कर लिया आपने, बोलो हाँ। Now will take a break. Okay, welcome back after the break. अब हमारा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, very very important, very very important, इसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, कई बार आते हैं, बार बार आते हैं, और इसका नाम है आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी मॉडल, यानी एपीटीएम। इन शॉर्ट में हम इसको लिखेंगे एपीटीएम। ओके, और ये थियरी किसने दी है? मिस्टर रॉस ने, स्टीफन रॉस। सीएपीएम थियरी किसने दी थी? William Sharpe. ये थियरी दी है रॉस ने, और ये जो भी मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ आपको, ये आपकी बुक में लिखा हुआ है। ये थियरी पहले पढ़ने के पहले आपको एक स्टोरी सुननी पड़ेगी, ठीक है। स्टोरी ऐसी है कि एक प्लेन हवा में है, प्लेन को कौन चला रहा है? पायलट। अचानक टर्बुलेंस आ गया, तो पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को फ़ोन किया, या जो भी उनका कम्युनिकेशन सिस्टम है, फ़ोन तो नहीं किया रहेगा, कुछ उनका रहता है जिससे वो जो नियरेस्ट एटीसी रहता है उसको फ़ोन कर सकता है कि भैया दिक्कत है, गाइड करो। एटीसी ने कहा कहाँ हो तुम, बताओ, तब मैं तुम्हें गाइड करूँगा। तो पायलट ने कहा कि मैं अभी ये मुंबई से 60 किलोमीटर दूर हूँ। क्या ये जवाब सही है या गलत है? गलत है। क्यों गलत है? मुंबई से 60 किलोमीटर दूर ईस्ट साइड में हो, वेस्ट साइड में हो, नॉर्थ साइड में हो, साउथ में हो, या किधर हो, किस स्पीड से उड़ रहे हो वो भी बताओ, स्पीड से भी ट्रैक करेंगे, कितनी हाइट पे वो भी बताओ। बस तुमने कह दिया साठ किलोमीटर दूर है। तो पायलट के साथ उसका एक को पायलट भी था। उसने पायलट को कहा सर ऐसे मत बोलिए, ठीक से जवाब दीजिए, आप उसको बोलिए कि हम लोग वेस्ट साइड में, सॉरी वेस्ट इधर होता है नक्शे में, वेस्ट इस साइड होता है, हम वेस्ट साइड में हैं, हम 600 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल कर रहे हैं, हम अभी 30,000 फीट ऊपर में हैं, इज इट राइट? और भी कुछ कुछ इंफॉर्मेशन जो लगती है ताकि वो ट्रैक कर सके, लोकेट कर सके, और उसके बाद फिर ये एटीसी जो है उसको आगे इंस्ट्रक्शन देगा कि तुमको और आगे जाना चाहिए या कोई नियर बाई एयरपोर्ट पे लैंड करना है, और जो नियर बाई एयरपोर्ट पे लैंड करना होगा उसको इंस्ट्रक्शन देगा कि एक प्लेन इमरजेंसी लैंडिंग करने वाली है तो एक रनवे खाली कर दो। ठीक है, ऐसा होता है ना। मैंने सुना था कि यूएस में एक प्लेन उड़ रहा था, अचानक उस साइड में एक विंडो थी, वही खुलकर बाहर उड़ गई, तो उसको इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी। किसी आदमी का एयर आईफोन भी गिर गया, बच गया। तब से मैंने भी आईफोन खरीद लिया है कि भैया कुछ और ना बच, और कुछ बचे ना बचे, फ़ोन बचना चाहिए, यही अपना जीवन है। ठीक है, तो उस घटना सुनने के बाद मैंने आईफोन खरीद लिया। तो अब मुझे बताओ, जो पहला जवाब था कि प्लेन मुंबई से 60 किलोमीटर दूर है, वो सीएपीएम थियरी की तरह था, जो बोलता है कि एक बीटा है, उस बीटा में सब प्रकार के रिस्क आ गए। बीटा में सिस्टमैटिक रिस्क, बीटा is systematic, लेकिन सिस्टमैटिक रिस्क भी तो बहुत सारे होते हैं। सिस्टमैटिक रिस्क मनी सप्लाई हो सकता है, इन्फ्लेशन रेट हो सकता है, इंटरेस्ट रेट हो सकता है, फॉरेक्स फ्लक्चुएशन हो सकता है, GDP growth rate, industrial production, war, is it right? तो तुम्हारा कहना है सीएपीएम का सारा इंफॉर्मेशन अलग अलग रिस्क फैक्टर इस एक बीटा में समाये हुए हैं। एपीटी कहता है ये गलत है, अप्रोप्रिएट नहीं है।
अलग अलग फैक्टर का रिस्क अलग अलग हो सकता है अलग अलग एंटिटीज के लिए। आप कैसे एक ही बीटा में सबको इक्वेट करने की कोशिश कर रहे हो? Is it right? अब हो सकता है for example interest rate systematic risk है, लेकिन अगर आपकी बिजनेस जो है बैंक है, एनबीएफसी है, या फिर आपकी कंपनी का हाईली लीवर्ड कंपनी है, इंटरेस्ट रेट चेंज होने से इन पे ज़्यादा फर्क पड़ेगा। लेकिन एक मान लो अनलीवर्ड कंपनी है जिसने कोई बोरिंग नहीं की है, उसको बहुत कम फर्क पड़ेगा, उसको बहुत कम फर्क पड़ेगा। एक और एग्जाम्पल देखना, सपोज फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन है, तो अगर आप सिर्फ एक बीटा यूज़ करते हो तो आपके हिसाब से सबको सिमिलर टाइप का इफेक्ट आ रहा है, यानी आप 60 किलोमीटर दूर है मुंबई से। लेकिन अगर आप एपीटीएम फॉलो करते हो तो ये कहता नहीं, ध्यान से जरा, क्या ध्यान से, एक कंपनी इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करती है, रॉ डायमंड खरीदती है फॉरेन से, इंडिया में उसकी कटिंग पॉलिशिंग होती है, उसके बाद वो और किसी कंट्री में एक्सपोर्ट करता है। और एक दूसरी कंपनी है जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में है, यहीं से रॉ मटेरियल, यहीं का लेबर, इंडिया में ही सारा माल बेचती है। तो फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन का रिस्क क्या दोनों के लिए सेम होगा? बहुत अलग होगा, राइट। इन्फ्लेशन है, क्या सभी कंपनी को इन्फ्लेशन एक जैसा इंपैक्ट करेगा? नहीं, किसी को ज़्यादा किसी को कम। तो एपीटीएम ने क्या कहा, हम सिस्टमैटिक रिस्क को भी
Four
डिवाइड करेंगे। We will identify which factor affect the return of the stock, not just one factor but multiple factor. इसलिए एपीटीएम को हम मल्टीपल मल्टी फैक्टर मॉडल भी कहते हैं। एपीटीएम को multi factor model because there are multiple factors which affect the return of the stock, whereas CAPM को हम सिंगल फैक्टर मॉडल कहते हैं बिकॉज उसमें एक ही बीटा है, market risk, the beta is market risk, but यहाँ पे मल्टीपल फैक्टर है। तो अब मुझे बताओ, ये जो को पायलट ने जो जवाब दिया कि हम मुंबई से वेस्ट की ओर जा रहे हैं, 600 किलोमीटर पर आवर है, 3000, 30,000 स्क्वायर फुट है, और ये विंड का स्पीड है, ये प्रेशर है, वो जो जवाब दे रहा है वो किसकी तरह है?
वो एपीटी की तरह है, ठीक है। तो कहानी सुन के मजा आया हो तो खुश हो जाना। सीएपीएम जो है वो कहता है beta which is market risk. APTM कहता है नहीं, the return of a stock is affected by multi factor, so we should have separate beta for each factor. उसमें डेटा आपको ज़्यादा लगेगा, you will need more data, because अगर आपके इतने सारे फैक्टर हैं तो हर एक फैक्टर का आपको रिस्क प्रीमियम निकालना है, तो you will need more data, but then this will give you a better answer rather than taking a wrong answer. It is better to take more, put more effort and get the right answer. So that is APTM. It is like more refined approach. It's an advanced version of CAPM, correct? जिसमें हम मल्टीपल फैक्टर लेंगे, मल्टीपल फैक्टर का बीटा निकालेंगे, मल्टीपल फैक्टर का रिस्क प्रीमियम निकालेंगे और उसके बाद रिटर्न कैलकुलेट करेंगे। So now you will come to this paragraph where it is written important points. दिख रहा है क्या?
Yes.
इंपॉर्टेंट पॉइंट में फर्स्ट पॉइंट है several factors influence the return expectation of a security. CAPM की तरह नहीं कि बस बीटा, ये कहता है कि factors like money supply, inflation, interest rate, foreign currency fluctuation, GDP growth, industrial production and other factors influence the expected return of the security. Therefore, it is a multi-factor model. हर एक फैक्टर का अपना अपना बीटा होगा बेस्ड ऑन पास्ट डेटा। आपको क्या करना है, you have to find beta for each factor. तो आपको पहले तो आइडेंटिफाई करना है कि आपके स्टॉक को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं। हो सकता है किसी को इंटरेस्ट रेट अफेक्ट कर रहा हो, किसी को नहीं कर रहा हो। उसके बाद आपको इन सब का बीटा निकालना है और सबका रिस्क प्रीमियम निकालना है। हर एक फैक्टर का रिस्क प्रीमियम निकालना है। Is it right? तो beta into risk premium will give you risk premium for that factor. ठीक है, सबको ऐड करते जाना, टोटल रिस्क प्रीमियम आ गया और उसको हम एक रिस्क फ्री रिटर्न के साथ ऐड कर देंगे तो आपको आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा। तो यहाँ पे काम थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन ये मॉडल काफ़ी अप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट पॉइंट आपकी बुक में, APTM states that expected return on investment is dependent upon how the investment reacts to a set of individual macroeconomic factors, that is the degree of reaction measured by beta and the risk premium associated with each of these macro factors. तो आपको फैक्टर्स निकालने हैं, कौन-कौन से फैक्टर है, उनका बीटा क्या है और उनका रिस्क प्रीमियम क्या है। And all this put together, combined together, will help you to understand the expected return. APTM seeks to identify risk return for each of the factors individually. तो ये एक एडवांस्ड अप्रोच है towards expected return. It is little better than CAPM because it breaks the risk into multi factors. कितने फैक्टर होने चाहिए, क्या आपको पता है एज पर दिस थ्योरी कितने फैक्टर होने चाहिए? नहीं, ये थ्योरी बोलता है आप डिसाइड करो कि आपको कितने फैक्टर लेने हैं। दो भी ले सकते हो, तीन भी ले सकते हो, चार, पाँच, छः, सात, जितने आपको लेना है, जो आपको लगता है ये ये फैक्टर स्टॉक का रिटर्न अफेक्ट कर रहे हैं। अगर सिर्फ एक ही फैक्टर लोगे तो CAPM और APT सेम हो जाएगा, लेकिन अगर आप एक से ज़्यादा फैक्टर लोगे then APT will be different from CAPM. जैसा कि हमने CAPM के वक्त पढ़ा था, APT also has certain assumptions. Assumption number 1, returns are determined by multiple factors and APT does not specify the number of factors to be used. तो MCQ questions वगैरह के लिए सब याद रखना है। MCQ में आएगा APT says 5 factors should be used for return calculation. तो आपका आंसर है कि यहाँ पे कोई भी नंबर ऑफ फैक्टर स्पेसिफाइड नहीं है, वो 1 2 3 4 5 6 कुछ भी हो सकते हैं। And this factors can be macro variables like GDP growth, okay, inflation, interest जो पीछे नोट में लिखा था। उसके अलावा it can be micro variables also like market capitalization, price to book value ratio etcetera. Next assumption जो CAPM में भी था कि unsystematic risk is diversified. Investors are smart, rational, they have eliminated the unsystematic risk and therefore is not priced. No premium for taking unsystematic risk. If you are taking unsystematic risk, you are inefficient, but you will get premium for taking systematic risk. Hence return depends only on systematic risk. Is it right?
उसके बाद मार्केट्स आर फ्रिक्शनलेस। ना कुछ अजम्पशंस जो होते हैं they are for simplifying the theory. Like for example there are no taxes, तो टैक्स रहेगा तो वापस रिटर्न इंपैक्ट होगा। There are no transaction tax, no brokerage, no commission. Okay, securities are fully divisible, जितनी क्वांटिटी में चाहिए आपको मिल जाएगा, फ्रैक्शन में भी मिल जाएगा, फ्रैक्शन में भी आप बाई कर सकते हो। ये सब इसलिए लिखा है क्योंकि अगर आर्बिट्रेज अपॉर्चुनिटी आती है तो आप फ्रैक्शन में भी बाई कर सकते हो। And the last is no restriction on short selling. ये भी वापस इसलिए है क्योंकि अगर मार्केट इक्विलिब्रियम में नहीं है और अगर कोई स्टॉक ओवर वैल्यूड है तो आप उसको शॉर्ट सेल कर सकते हैं, क्योंकि कुछ कुछ कंट्री में शॉर्ट सेलिंग पे बैन है, कुछ कंट्री में अलाउड है, कुछ कंट्री में पार्शियली अलाउड है। इसलिए ये थियरी को सक्सेसफुल बनाने के लिए ये अज्यूम किया गया है कि there is no restriction on short selling and market will be in equilibrium. In equilibrium means the expected return is equal to required return. तो ये जो भी आपका इक्वेशन से आंसर आएगा, अगर मार्केट और अगर expected return and required return are equal, market is in equilibrium, stock is correctly priced, stock is correctly priced. ये हो गया अजम्पशन। मेन खेल चालू होता है यहाँ से, क्योंकि एग्जाम में आपको थियरी कमी पूछते हैं। इस पार्ट से न्यूमेरिकल क्वेश्चन ही अभी तक आया है, इस पार्ट से अभी तक थियरी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। तो एज पर एपीटीएम फॉर्मूला बिल्कुल उसकी तरह सीएपीएम की तरह, ध्यान से देखना, expected return equal to RF. अगर आप सीएपीएम के स्टूडेंट हैं तो आप क्या लिखेंगे, RF plus beta into risk premium, बराबर इंटू मार्केट रिस्क प्रीमियम, बस इतना। यहाँ पे इसने क्या किया है, because there are many factors, हर एक फैक्टर का beta into multiplied by risk premium, multiplied by risk premium, second factor उसका रिस्क प्रीमियम, थर्ड फैक्टर उसका रिस्क प्रीमियम, और जितने फैक्टर दिए जाएंगे सबका risk premium into beta, beta of the last factor into risk premium.
तो ये फॉर्मूला अगर आप ध्यान से देखोगे तो सी ए पी एम मॉडल में सिर्फ इतना था, यहाँ पर फैक्टर बढ़ते जा रहे हैं तो उसके हिसाब से रिस्क प्रीमियम बढ़ते जा रहा है। What is R F here? Risk free return. What is this R one, R two, R three, R N? This indicate risk premium for each factor. This indicate risk premium for each factor. And what is BN? ये B1, B2, B3, these are the measure of sensitivity of particular security to each of the factor, यानी बीटा। क्वेश्चन में अगर सेंसिटिविटी वर्ड भी यूज किया गया है तो मतलब उसने आपको बीटा दिया है। तो ये हो गया मेरा एक फॉर्मूला। हमारी एग्जाम में अभी तक दो टाइप के क्वेश्चन आए हैं। ये है फर्स्ट टाइप, टाइप वन, ओके, जहाँ पे आपको रिस्क फ्री रिटर्न दिया रहेगा, बहुत सारे फैक्टर्स दिए रहेंगे, उनका बीटा दिया रहेगा, उनका रिस्क प्रीमियम दिया रहेगा, बस आपको सॉल्व करना है। और एक दूसरा टाइप का क्वेश्चन भी आया हुआ एग्जाम में दो या तीन बार, जहां पर आपको expected and actual value of factors are given, then the return under APT will be calculated as follows. तो अब आपको क्या देंगे वो एग्जाम में? इन्फ्लेशन, इंटरेस्ट, जीडीपी ग्रोथ, ठीक है, फिर आपको एक्चुअल डेटा देंगे, एक्सपेक्टेड डेटा देंगे, यानी मुझे क्या उम्मीद थी और क्या मिला, और आपको बीटा देंगे। तो आपको क्या करना है, जितने भी फैक्टर हैं हमारे इस एग्जाम्पल में जैसे तीन है, तो उनका एक्चुअल माइनस एक्सपेक्टेड लेंगे into beta, actual minus expected into beta करेंगे तो that will give you risk premium into beta. तो यहाँ पर इंस्टीट्यूट ने ये फॉर्मूला दिया है कि जिसमें actual minus expected will be treated as risk premium into beta. सारे फैक्टर्स के लिए ये करेंगे, actual minus expected into beta, total कर लेंगे और उसमें आरएफ ऐड करेंगे, उसमें आरएफ ऐड करेंगे। एक्चुअली फॉर्मूला गलत है, लेकिन हम कौन? स्टूडेंट। तो बेचारा स्टूडेंट क्या करेगा, एग्ज़ाम पास होना है। तो इसके ऊपर मैं एक बाद में नोट लिखाऊंगा कि ये फॉर्मूला गलत है और सही फॉर्मूला क्या है। लेकिन आप हैं स्टूडेंट, इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में, आरटीपी में और एग्ज़ाम में यही फॉर्मूला यूज़ किया है, तो हम भी यही यूज़ करेंगे।
मैं आपको उसका ऑल्टरनेटिव भी बताऊंगा, ठीक है। कल को तुम्हारे एग्जाम में ऑल्टरनेटिव आ गया तो तुम्हें रेडी होना चाहिए उसके लिए। तो ये फॉर्मूला जो है इसको भी हम यूज़ करेंगे। एक नोट मैंने बनाया है लिखने के लिए, क्योंकि आजकल एग्ज़ाम थोड़ा और डिफ़िकल्ट हो गया है। CAPM versus APT, यानी CAPM और APT में क्या समानताएं हैं और क्या अंतर हैं, similarities and differences. Write down, write down नहीं लिखना आपको, वो इंस्ट्रक्शन है। फर्स्ट पॉइंट लिखना, APT agrees with CMT, sorry CAPM, CMT कहाँ से आ गया, APT agrees with CAPM, APT agrees with CAPM to the extent that, to the extent that unsystematic risk, to the extent that unsystematic risk gets cancelled off, gets cancelled off, and the only systematic risk is relevant, and only systematic risk is relevant for determining the return. Only systematic risk is relevant for determining the return. ये दोनों थियरी में कॉमन है। एक और चीज, most of the assumptions used by, most of the assumptions used by the two models are also same. Most of the assumptions used by the two models are also same. बहुत सारे assumptions same है। Investors are rational, they are only interested in risk and return, there is no unsystematic risk, there are no tax, no transaction cost, short selling is allowed. सारे assumption, सारे यानी बहुत सारे सेम है। तो ये हो गया फर्स्ट पैराग्राफ जहाँ पे हमने सिमिलैरिटीज की बात की है। अभी नेक्स्ट लाइन लिखना, however, however APT criticizes CAPM, APT criticizes CAPM on the ground that, on the ground that the true market portfolio does not exist.
True market portfolio, true market portfolio का डेफिनेशन अगर याद हो तो बताना। A portfolio which consist of all the stocks in the economy, but ऐसा कोई पोर्टफोलियो होता नहीं है, तो हम क्या करते हैं, प्रॉक्सी यूज करते हैं। बट वो प्रॉक्सी भी क्या है, 100% मार्केट पोर्टफोलियो का रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, ठीक है। जैसे इंडिया में आप ये जो नेता चुनते हैं ना, जो पार्लियामेंट जाते हैं, थियोरेटिकली वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव है, बाकी प्रैक्टिकली किसी काम के नहीं है वो। तो वही है, ये सेंसेक्स निफ्टी बोलने के लिए तो मार्केट पोर्टफोलियो को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन इंडिया में 4500 शेयर की रोज ट्रेडिंग होती है और सेंसेक्स में सिर्फ 30 है, वो भी सिर्फ ब्लू चिप लार्ज कैप। क्या वो मार्केट को रिप्रेजेंट करता है? 2000 शेयर तो स्मॉल कैप में है, उससे भी ज़्यादा, इनफैक्ट 3700 शेयर तो स्मॉल कैप शेयर है, 150 शेयर मिड कैप है और सिर्फ 100 शेयर जो है वो लार्ज कैप है। और तुमने सिर्फ लार्ज कैप वाले टॉप 30 को ले रखा, किधर रिप्रेजेंटेटिव? प्रॉक्सीज लाइक, लिखो प्रॉक्सीज लाइक सेंसेक्स, सेंसेक्स और पार्लियामेंट एक जैसे ही है, बस government of the few, for the few and by the few, that is our democracy. Proxies like Sensex, Nifty etcetera do not capture all systematic risk. Third point, CAPM is a single factor model. ये तो इजी है, CAPM is a single factor model. हमारी फ्लाइट मुंबई से 60 किलोमीटर दूर है, ठीक है। While APT is a multi factor model. हमारी फ्लाइट मुंबई से वेस्ट डायरेक्शन में 60 किलोमीटर दूर है, 600 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल कर रही है, धरती से 30,000 फीट ऊपर है। ये हो गया APT. We can say CAPM is a special case of APT. CAPM is a special case of APT. मतलब अगर सिर्फ एक ही फैक्टर है तो CAPM और APT फिर एक ही हो जाएंगे। Last point, APT requires more data compared to CAPM. लिख लिया, APT requires more data compared to CAPM, क्योंकि इसमें हर एक फैक्टर का आपको बीटा निकालना, हर एक फैक्टर का रिस्क प्रीमियम निकालना है। बट आप एक स्टूडेंट हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको एग्जाम में ये दिया हुआ रहेगा, मोस्ट ऑफ द टाइम खाली आपको तरीके से उसको यूज़ करना आना चाहिए। तो पहले एक हम क्वेश्चन लेंगे, conceptual problem from a reference book, question number 116। तो इसमें बहुत सारे आपको छोटी-छोटी चीज़ें एपीटी थियरम से रिलेटेड बताया जाएगा, यानी वन इन ऑल टाइप का क्वेश्चन है। इसमें दो फॉर्मूले थे हमारे, ये पहले वाले फॉर्मूले को यूज़ करेगा ये क्वेश्चन, और जो दूसरा फॉर्मूला है उसका क्वेश्चन हम बाद में लेंगे। इस क्वेश्चन में टोटल 6 पार्ट है, आप देखोगे A B C D E F. हम एक एक पार्ट को डिस्कस करेंगे, सॉल्व करेंगे। दूसरा पार्ट पहले पार्ट पे डिपेंडेंट रहेगा, तीसरा पार्ट पहले और दूसरे पे डिपेंडेंट रहेगा, ठीक है। यानी क्वेश्चन कंटिन्यूअस ही है, लेकिन सॉल्व करते समय हम एक एक पार्ट को पढ़ेंगे और सॉल्व करेंगे। जैसे part 1, consider a 3 factor APT world. 3 factor मतलब 3 फैक्टर स्टॉक रिटर्न को अफेक्ट करते हैं, F one, F two, F three. उसने उसका नाम नहीं दिया है, कभी-कभी एग्जाम में लिखा रहता है inflation, interest, GDP growth, industrial production, foreign exchange. लिखा है तो ठीक है, नहीं लिखा तो भी ठीक है, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद उन्होंने खुद होकर फैक्टर का रिस्क प्रीमियम दे दिया। वाह वाह वाह, रिस्क प्रीमियम दे रखा है, रिस्क फ्री रिटर्न भी दे रखा है। Write down the equation of APT. पहला क्वेश्चन है equation of APT. Equation of APT का मतलब है कि what will be the expected return as per APT. तो अलग-अलग स्टॉक का रिस्क फ्री रिटर्न तो कांस्टेंट रहेगा सबके लिए, फैक्टर रिस्क प्रीमियम भी कांस्टेंट रहेगा, तो क्या डिफरेंट रहेगा? Beta for the 3 factors. तो हमारा इक्वेशन कुछ इस तरह से बनेगा। दो लाइन का आंसर है। पहले जनरल फॉर्मूला लिखना और उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन उसको पुट करेंगे। Return is equal to R F plus जो भी फॉर्मूला नंबर 1 देखा ऊपर में आपने, R M R one B one plus R two B two plus R three B three. R one R two R three क्या है? Factor risk premium. B one B two B three क्या है? Beta of individual factor. सभी स्टॉक के लिए आर एफ कांस्टेंट है, R one R two R three constant है, सिर्फ उनका B one B two B three different हो सकता है। तो जैसे जैसे आपको B one B two B three मिलेगा आप उसका रिटर्न निकाल सकते हैं। तो सेकेंड लाइन में लिखना return six equal six plus three beta one plus four beta two plus five beta three. ऊपर दिख रहा है 3 4 5, 6% रिस्क फ्री। यानी इस इक्वेशन को ध्यान में रखना।
अगर आपको बीटा वन, बीटा टू, बीटा थ्री मिल जाता है किसी भी स्टॉक का या पोर्टफोलियो का, तो आप उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल सकते हैं। इस इक्वेशन में B one, B two, B three put करके आप उसका रिटर्न निकाल सकते हैं। पहला आंसर हो गया, एनी डाउट? सेकंड क्वेश्चन, उसी क्वेश्चन का part B, consider the following two stocks in this APT world. तब उन्होंने मार्केट गए, वहाँ से दो स्टॉक चुन कर लाए, उनका नाम है ए और बी, और ये उनका फैक्टर सेंसिटिविटी यानी बीटा दे रखा है। ये beta of factor one, factor two, factor three, similarly beta one, beta two, beta three for the three factors for B. अब आपको पूछ रहा है calculate expected return from each stock. Question है कि मजाक? तो आप क्या करना, एक बार मैं पीछे वाली स्लाइड पे जा रहा हूँ। इस वाली स्लाइड में यहाँ पर ये जो B one, B two, B three है, इसमें अगर आप वैल्यूज पुट कर देंगे ए और बी का, तो ए का रिटर्न और बी का रिटर्न आ जाएगा, बराबर। तो चलिए आंसर लिखेंगे, आंसर, आंसर बी, आंसर बी, नीचे लिखना expected return of stock A. चाहिए तो एक बार वापस इक्वेशन लिख दो, six plus three B one plus four B two plus five B three is equal to six plus three into point four plus four into one point two plus five into one point six.
Five
कितना आया? ट्वेंटी परसेंट आया, ट्वेंटी परसेंट आ गया। उसके बाद expected return of stock B,
twenty six point
expected return of stock B six plus three into one point three plus four into two plus five into one point eight, बोलो जी
twenty six point nine zero five
twenty six point nine. बस आपको बीटा की वैल्यूज पुट करनी है यहाँ पे। अब इसमें कोई रट्टा मारने वाला काम है नहीं, समझने वाला काम है। इतने दिनों से हमने सिर्फ एक बीटा यूज़ किया था, एक रिस्क प्रीमियम यूज़ किया था। अब इस बार हम तीन बीटा और तीन रिस्क प्रीमियम यूज़ कर रहे हैं, बाकी काम तो वही करना है। अब क्वेश्चन नंबर सी पर आना, construct a portfolio combining this two stock such that portfolio has unit sensitivity that is beta is equal to 1 with respect to factor 1.
क्वेश्चन समझ में आया? Construct a portfolio combining this two stock, यानी आपको एक पोर्टफोलियो बनाना है जिसमें ए और बी दो होंगे, और पोर्टफोलियो का बीटा कितना चाहिए? वन चाहिए। पोर्टफोलियो बीटा वन चाहिए। कौन से फैक्टर के लिए चाहिए? फैक्टर वन का। तो दो अलग अलग फैक्टर है, तीन अलग अलग फैक्टर है, तो फैक्टर वन का portfolio beta, portfolio beta for factor one should be one, ठीक है। तो आपको बताना कि ए और बी का वेट कितना होगा। तो सपोज ए का वेट डब्ल्यू है तो बी का वेट आप वन माइनस डब्ल्यू अज्यूम कर लो, समझो। और portfolio beta is weighted average beta,
Yes.
factor one beta for stock A कितना दिया हुआ है? Point four, and factor one beta for stock B limited कितना दिया हुआ है?
One point
वन पॉइंट थ्री। बस आपको सही नंबर वहां से ढूंढना है। तो सिर्फ पहले फैक्टर वन पे नजर गाड़ो, पहला कॉलम पॉइंट फोर पॉइंट थ्री। अगर सिर्फ दो आइटम है पोर्टफोलियो में तो एक को आपको डब्ल्यू अज्यूम करना है, एक को वन माइनस डब्ल्यू, और ये कितना होना चाहिए? वन। तो जब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो आपको दोनों स्टॉक का वेट क्या होना चाहिए मिल जाएगा, जिससे पोर्टफोलियो का beta for factor one will be equal to one. समझ में आया? तो नीचे आंसर लिखेंगे, मैंने डायरेक्टली लिख दिया है इस तरह से। देखो W A into point four plus W B into one point three is equal to one. ऐसे क्वेश्चन आर टी पी और एग्जाम में भी आए हुए हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, W A into point four plus W B को हटा दो और उसकी जगह वन माइनस डब्ल्यू ए लिख दो, weight of A into one point three is equal to one. तो आप जरा सॉल्व करके बताना कितना आंसर आ रहा है। सॉल्व करेंगे, सॉल्व करना।
Yes, come on.
Point six two.
Point three three और पॉइंट सिक्स सेवन आ रहा है। राउंड ऑफ से बचने के लिए W A equal to one by three कर दो and W B equal to two by three कर दो, ठीक है। One by three, two by three, ठीक है।
Yes.
तो आपको ये डेसिमल के साथ नहीं खेलना पड़ेगा। तो हमने क्या पाया कि अगर हम ए में वन थर्ड इन्वेस्ट करते हैं और बी में टू थर्ड इन्वेस्ट करते हैं तो factor one beta of the portfolio will be one.
Will be one.
अब क्वेश्चन नंबर डी पर आना, find out the factor sensitivity of the portfolio constructed by you. Constructed by you मतलब वेट वन बाई थ्री टू बाई थ्री है। In question number three above with respect to factor two and factor three. अब क्या करना पड़ेगा, फैक्टर टू का आपको पोर्टफोलियो बीटा निकालना है। तो फैक्टर टू को और देखो, ए का बीटा वन पॉइंट टू है,
Two into one by
इंटू वन बाई थ्री करेंगे, और बी का कितना है टू, इसको इंटू टू बाई थ्री करेंगे।
two into two.
और उसी तरह ये जो फैक्टर थ्री है वहाँ पर ए का बीटा कितना है वन पॉइंट सिक्स है, बराबर, इंटू वन बाई थ्री, और वन पॉइंट एट है इंटू टू बाई थ्री।
Hmm. One point
तो ऐसा करने से आपको पोर्टफोलियो का बीटा टू और बीटा थ्री मिल जाएगा, राइट। लिखेंगे आंसर डी, आंसर डी। डेटा इतना ज़्यादा है कि स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है। कई बैचों में स्टूडेंट बोलता है सर हम कंफ्यूज हो रहे हैं। शांत मन से देखिए, उसने कहा कि अगर वेट वन बाई थ्री टू बाई थ्री हो तो पोर्टफोलियो का बीटा कितना होगा for factor two and factor three. हमेशा याद रखना portfolio beta is weighted average beta. तो पहले फैक्टर टू के दोनों बीटा को यहाँ पे लिखो और उनको उनके रेस्पेक्टिव वेट से मल्टीप्लाई करो। लिखिए, अच्छे से लिखना है, सजा के धजा के। Beta two of the portfolio for factor two, beta two of the portfolio for factor two is equal to one by three into point two,
one point
कितना है वन पॉइंट सेवन थ्री आया क्या।
one point ten three
अभी बीटा ऑफ बीटा थ्री निकालना, अभी beta three of portfolio for factor three, One by three into one point six last column plus two by three into one point eight. Check करना कितना आ रहा है,
One point seven
सेम आ गया। वो सिर्फ एक कोइंसिडेंस है, हाँ, रट के मत जाना कि दोनों सेम आते हैं। अब आप फिफ्थ वाले क्वेश्चन पे आओ, find out the expected return of the above portfolio. तो बीटा वन, बीटा टू और बीटा थ्री हमने निकाल लिया। एक्चुअली बीटा वन क्वेश्चन ने डिफाइन किया था वन, और अभी अभी आपने कितना one point one point seven three, one point seven three ऐसा कुछ निकाला है।
one seven three
जो फर्स्ट वाला आंसर था याद है क्या, इक्वेशन ऑफ एपीटी, वहां पे जाना है और उसमें बीटा वन, बीटा टू, बीटा थ्री की वैल्यू पुट करनी है।
yes.
तो आंसर ई लिखना, आंसर ई, आंसर ई। इसको मैं दो तरीके से सॉल्व कर सकता हूँ। एक तो वेटेड एवरेज बीटा यूज करके सॉल्व कर सकते हैं और एक एक्सपेक्टेड पोर्टफोलियो रिटर्न निकाल के भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने दोनों स्टॉक का रिटर्न निकाल लिया है। कौन से आंसर में? सेकेंड वाले आंसर में।
Yes.
स्टूडेंट को याद होगा ए का रिटर्न ट्वेंटी परसेंट था और बी का एक्सपेक्टेड रिटर्न ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन था। तो अगर आपके पास दोनों स्टॉक का रिटर्न है, दोनों स्टॉक का वेट है, तो डायरेक्टली पोर्टफोलियो रिटर्न आ जाएगा। बोलो हाँ। लेकिन तुम्हारी इंस्टीट्यूट मान लो तुम्हें कहेगी find out the return of the portfolio using APT equation, अगर स्पेसिफिकली पूछ ले find portfolio return using APT equation, तो क्या करेंगे? तो फिर वो जो आपने स्टार्टिंग में एपीटी का इक्वेशन लिखा था पहले वो लिख लो, six plus three beta one plus four beta two plus five beta three, और उसके नीचे six plus three into one plus four into one point seven three plus five into one point seven three. मैंने आंसर सॉल्व किया बट मुझे पता नहीं सही है कि गलत, चेक करना जरा।
Twenty seven point twenty four point six
अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव सेवन आ रहा है, थोड़ा डेसिमल के बाद अगर डिफरेंस आ रहा हो तो कोई बात नहीं, चेक करना, चेक करना सही है, कॉपी नहीं करना है। कॉपी करना है तो फिर आंसर किसी की नोटबुक लेके जेरोक्स कर लो।
चलिए अब क्या है, पॉइंट नंबर एफ पे आना। एक और क्वेश्चन है जो कि दो या तीन बार एग्जाम में वो जो लास्ट क्वेश्चन है वो आ चुका है। An investor has own fund of fifty thousand. Investor के पास खुद का कितना पैसा है? पचास हजार। He borrows rupees thirty thousand at risk free return, और तीस हजार बोरो किया तो कितना हो गया उसके पास? अस्सी हजार। He invest the entire fund in A and B in the ratio of three is to two. उसने क्या किया, अस्सी हजार को ए और बी के ऊपर इन्वेस्ट कर दिया थ्री इज टू टू के रेशियो में, यानी ए के ऊपर इन्वेस्ट करेंगे फोर्टी एट थाउजेंड और बी के ऊपर इन्वेस्ट करेंगे thirty two thousand. Calculate the factor sensitivity of the portfolio. Calculate the factor sensitivity of the portfolio. Calculate the factor sensitivity of the portfolio. तो आपको पोर्टफोलियो का फिर से एक बार फैक्टर सेंसिटिविटी निकालना, बीटा वन, बीटा टू, बीटा थ्री निकालना, which is weighted average beta. लेकिन अभी वेट्स बदलेगा, ये इंडिपेंडेंट क्वेश्चन है। तो आपको बताना है पहले कि हमारे पोर्टफोलियो में अभी तीन आइटम हो जाएंगे। बोलो हाँ। अब मेरा पोर्टफोलियो में स्टॉक ए होगा फोर्टी एट थाउजेंड, बी होगा थर्टी टू थाउजेंड और रिस्क फ्री बोरिंग तीस हजार। तो टोटल पोर्टफोलियो की वैल्यू होगी पचास हजार। और अगर आपको वेट निकालना है तो फोर्टी एट बाई फिफ्टी बताना,
Ninety six.
तो पॉइंट नाइन्टी सिक्स इस पे आ गया। थर्टी टू डिवाइड बाई फिफ्टी बताना, सिक्स फोर, और thirty thousand divide by point sixty negative, तो टोटल वन आ जाएगा।
Point six four.
हमेशा टोटल वन आना चाहिए। बोरिंग का वेट नेगेटिव लिखना है तो लिखिए पहले, ये जो मैंने डायग्राम बनाया है पहले उसको कॉपी कर लेना, वेट में आपको अलग से अलग वर्किंग में लिखवाऊंगा। स्टेप वन, पहला पार्ट समझो कि इसके पास पचास हज़ार रुपये हैं, कैलकुलेशन ऑफ वेट्स, खुद के पचास हज़ार, बोरो किया तीस हज़ार, बोरो किया तीस हज़ार, टोटल हो गए अस्सी हज़ार। फिर इसने ए और बी में थ्री इस टू टू के रेशियो में इन्वेस्ट कर दिया। ए में गए फोर्टी एट थाउजेंड, बी में गए थर्टी टू। अब स्टूडेंट की एक महागलती क्या होती है, महागलती, वो क्या करता है, ए का वेट लिखता है एग्जाम में थ्री बाई फाइव सिक्सटी परसेंट और बी का वेट लिखता है फोर्टी परसेंट और सॉल्व करके घर भी आ जाता है। अब इसमें गलती क्या है? गलती है वेट, क्योंकि आपके पोर्टफोलियो में एक और आइटम है लोन, रिस्क फ्री बोरोइंग, तो भैया उसको भी कंसिडर करना होगा, ठीक है। और रिस्क फ्री बोरोइंग का बीटा जीरो जीरो जीरो, तीनों फैक्टर के लिए जीरो जीरो जीरो, बट वेट बदलेगा और वेट बदलने से आपका फैक्टर सेंसिटिविटी ऑफ पोर्टफोलियो बदलेगा। तो उस डायग्राम के नीचे अभी तीन कॉलम ड्रॉ करेंगे, स्टॉक, कैलकुलेशन, वेट। ये इंपॉर्टेंट है, जिस बच्चे ने पहले नहीं किया अगर ऐसा क्वेश्चन तो एग्जाम में वो गलती करेगा। रिस्क फ्री एसेट का वेट होगा thirty thousand rupees divide by fifty thousand minus point sixty आया। ए का वेट होगा forty eight thousand divide by fifty thousand, बोलो जी पॉइंट नाइन सिक्स। बी का वेट होगा thirty two thousand divide by fifty thousand point six four. Cross check करना, total should be one, total should be one. अगर ये टोटल वन नहीं आ रहा है तो गलत है, टोटल वन आ रहा है इसका मतलब ये नहीं कि सही है, तीन आइटम भी लिखना चाहिए। तो यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मैं लिखवा देता हूँ आपको, जबकि एग्जाम में नहीं लिखना है। Interesting facts, one, total of weights should be one. अब ये मैंने क्यों लिखवाया, कई बार बच्चा यहाँ पे माइनस साइन लिखना भूल जाता है, वो थर्टी डिवाइड बाई फिफ्टी लिख देता है, तो वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा फिर, या कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा, तो वो गलत है, ठीक है। Second thing, weight of borrowing और short selling will be negative. इस क्वेश्चन में बोरिंग है, अगले क्वेश्चन में शॉर्ट सेल किया रहेगा, उसका वेट नेगेटिव लिखना है। थर्ड लिखना है denominator in calculation column will be equal to own funds. Denominator in calculation column will be equal to own fund. Own fund कितना था देखो क्वेश्चन में, पचास हज़ार था, तो आपका टोटल हमेशा पच-, वही आएगा। कुछ लोग अस्सी हज़ार लिख देते हैं, कुछ लोग एक लाख दस हज़ार लिख देते हैं। तो ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। Is it right? तो चलिए अब हमको तीनों फैक्टर का बीटा निकालना है। तो पहले लिखना beta one of the portfolio, beta one of the portfolio. तो हमारे को ये वेट्स ध्यान रखना, अभी ये वेट्स यूज़ करने हैं, ठीक है। तो ये वेट्स हमने लिखना है और उसके बाद फैक्टर वन का बीटा, फैक्टर वन का beta for risk free item zero, for stock A first column को देखो point four and stock B first column one point three दिख रहा है क्या? फैक्टर वन को देखना है, पॉइंट फोर है, वन पॉइंट थ्री है और रिस्क फ्री एसेट का जीरो है। वेट यहाँ से कॉपी करना है, वन पॉइंट टू टू आ रहा है। एक और, एक और ट्राई करेंगे, beta two of the portfolio. फिर से ध्यान रखना वेट वही रहेगा। और मिडिल कॉलम को देखो, एफ टू कॉलम को देखो, वहाँ पर आपको वन पॉइंट टू और टू दिखेगा मिडिल वाले कॉलम में। F two one point two for A, two for B. Risk free asset के लिए ज़ीरो लेना है। बोलो जी कितना आ रहा है?
Two point four three.
Two point four three something आ रहा है। एक और ट्राई करना, एक बार अपने से ट्राई करो। B three, B three of portfolio अपने से ट्राई करेंगे ताकि मुझे पता चले कि आपको समझ में आया नहीं। वेट्स वही यूज़ करना है और बीटा यूज़ करना है एफ थ्री कॉलम वाला, एफ थ्री कॉलम वाला बीटा यूज़ करना है।
<clears throat> Final answer बोलना।
Two point
2.69 is right. Check कर लेंगे सारे लोग। 2.69, तो ये हो गया आंसर समाप्त। Is it right? अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 118, 117 बाद में लेंगे, 117 बाद में लिया जाएगा, थोड़ा लेंदी है। पहले एक छोटा क्वेश्चन एट, 118 कर लेते हैं। ब्रैकेट में लिखना रेफरेंस बुक, रेफरेंस बुक, और फिर ब्रैकेट में लिखना similar question in exam, similar question in exam. तो एग्जाम वाला भी क्वेश्चन इसके जो नीचे है 119 एंड 120 वो करेंगे। <clears throat> Consider a two factor APT world, वाह, where RF is equal to 6%, RF equal to 6%, risk free return lock कर दिया है। उसके बाद दिया है factor 1 market, factor 2 interest rate, risk premium दे रखा है। जैसा कि हमने देखा है मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में आपको फैक्टर का रिस्क प्रीमियम दिया हुआ रहेगा <clears throat> 4 और 5, और इस क्वेश्चन में उन्होंने beta 1 beta 2 for stock A, beta 1 beta 2 for stock B भी दे रखा है। पिछला क्वेश्चन जैसा ही है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। Write down the equation of APT. Equation of APT मतलब अभी आपने किया था R F plus R one B one plus R two B two. R one common रहेगा, बीटा चेंज होता रहेगा, तो R one is 4, R two is 5 and R F is 6। What is the expected return of each stock? Equation में वैल्यू पुट करो, आंसर पाओ, वैल्यू पुट करो, आंसर पाओ। और उसके बाद अगला क्वेश्चन भी सेम है। Investor has own fund of 80,000, he borrows 20,000 at risk free rate, invest the total amount in A and B in the ratio three is to two. बिल्कुल सेम है। Find the factor sensitivity of the portfolio. इस बार एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा है, as well as expected return of the portfolio. तो एक बार आपका फैक्टर बीटा आ जाएगा तो इक्वेशन ऑफ एपीटी में उस बीटा को पुट करेंगे और आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो भी आ जाएगा। तो बस उतना ही एक्स्ट्रा काम करना है। क्या आप सब तैयार हैं? यस। तो लिखना answer of part 1, equation of APT.
Equation of A P T, expected return equal to R F plus R one beta one plus R two beta two, लिख दिया। उसके बाद डायरेक्टली यहाँ पे आओ, expected return equal to six plus four beta one plus five beta two. और अगर बहुत ज़्यादा लिखने की इच्छा हो तो होमवर्क में लिख लेना, R F means risk free return, R one and R two means risk premium for factor one and two, B one and B two is beta factor for factor one and two. मुझे लगता है अभी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, या लिखना है? नहीं लिखना है, ठीक है। फिर लिखना आंसर पार्ट टू। अब ये जो आपने इक्वेशन बनाया लास्ट लाइन, उसमें सिर्फ, अ, बीटा वन बीटा टू की वैल्यू डाल दीजिए। Answer two, expected return of each stock, expected return of each stock, stock calculation expected return. एक मैं आपको करके दिखाता हूँ। सिक्स प्लस, आप क्वेश्चन सामने रखना, आपको बीच में फैक्टर वन मार्केट का बीटा वन पॉइंट सिक्स दिख रहा है और उसके लास्ट कॉलम में वन पॉइंट एट दिख रहा है। हाँ, तो ये स्टॉक ए का factor one beta factor two beta है। चेक करना आंसर
Twenty one point four zero.
Twenty one point four zero. एक अपने से करके दिखाओ, स्टॉक बी करके दिखाओ, स्टॉक बी करो Sixteen point two zero, very good.
Sixteen point two. Two zero five.
Stock B six plus four into last line of table point eight plus five into one point four, the answer is sixteen point two percent. Is it right?
Yes.
Sixteen point two. अब अगला क्वेश्चन है जो हमने ऊपर एक क्वेश्चन में किया था वैसा ही है। लिखना step three, calculation of weights, calculation of weights, calculation of weight. <clears throat> Own fund equal to eighty thousand, borrowed fund equal to twenty thousand, total एक लाख, ठीक है। अब उस एक लाख का क्या डिस्ट्रीब्यूशन किया इन्होंने, थ्री इज टू टू के रेशियो में ए एंड बी में इन्वेस्ट कर दिया। तो आप लिखना A limited three by five into one lakh sixty thousand, B limited two by five into one lakh कितना आ रहा है?
Forty
40,000, two by five into one lakh forty thousand. तो वेट्स लिखना बिलो, एक टेबल ड्रॉ करना, तीन कॉलम लिखना उसमें, stock calculation weight, stock calculation weight. Repeat question है इसलिए मैं ज़्यादा बोल नहीं रहा हूँ। तो आप मुझे बताना रिस्क फ्री एसेट कितना था, रिस्क फ्री बोरिंग कितनी थी 20,000, और ओन फंड कितना था अस-, 80,000।
eighty thousand
तो आपका calculation for risk free asset होगा minus twenty thousand divide by eighty thousand,
point two five
minus point two five, minus zero point two five, zero point two five. A में कितना इन्वेस्ट किया आपने?
sixty thousand seven five
60,000 divide by eighty thousand,
point seven five
point seven five. B में कितना इन्वेस्ट किया? चालीस हज़ार, चालीस हज़ार डिवाइड बाई एटी थाउजेंड, बोलो जी पॉइंट फाइव।
point five
क्रॉस चेक करना, total is one, total is one है। रिस्क फ्री बोरिंग की वेट नेगेटिव है, डिनोमिनेटर में ओन फंड आना चाहिए, डिनोमिनेटर में ओन फंड आना चाहिए। अब आपको पहले क्या करना है, फैक्टर 1 और फैक्टर 2 का बीटा निकालना है फॉर द पोर्टफोलियो, ठीक है। और ये वेट्स याद रखना, ये वेट्स यहाँ से लेंगे और बीटा क्वेश्चन बुक से लेंगे। रिस्क फ्री एसेट का बीटा नहीं दिया हुआ है, जीरो अज्यूम करेंगे। लिखिए बिलो, एक टेबल का नाम देना, beta of the portfolio, beta of the portfolio, beta of the portfolio will be weighted average beta, weighted average beta, beta of the portfolio is weighted average beta. एक मैं करके दिखाता हूं आपको फॉर फैक्टर 1। हमारे पास अभी तीन सिक्योरिटी हैं, एक रिस्क फ्री बोरिंग है, एक स्टॉक ए है और एक स्टॉक बी है। ये उनका जो मैंने अभी हाईलाइट किया वो वेट्स हैं as per previous working note. और अब मैं जो हाईलाइट करने जा रहा हूँ वो उनका बीटा फॉर फैक्टर 1 है। फैक्टर 1 वाले कॉलम को देखिए, फैक्टर 1 वाले मार्केट वाले कॉलम को देखिए, 1.6 एंड 0.8 है। What is the answer, final answer 1.6 आ रहा है। एक अपने से ट्राई करो फैक्टर 2, तो मुझे पता चलेगा कि हाँ स्टूडेंट ट्राई कर रहे हैं।
फैक्टर टू आप ट्राई करना, वेट सेम रहेगा।
Two point zero.
फैक्टर टू का जो बीटा है 1.8 1.4 लेना,
Two point zero.
2.05 आ रहा है क्या, देखना जरा, 2.05 आ रहा है। हाँ, अभी आंसर ख़त्म नहीं हुआ, इस क्वेश्चन में एक लाइन और है। उसके बाद आपको पोर्टफोलियो का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। ये आपका बीटा वन, ये आपका बीटा टू आ गया, राइट। तो जो ओरिजिनल इक्वेशन ऑफ एपीटी लिखा था उसमें बी वन बी टू की वैल्यू 1.6 एंड 2.05 डाल देंगे। तो नीचे एक लाइन और लिखेंगे, expected return of the portfolio, expected return of the portfolio is 6 plus 4 beta 1 plus 5 beta 2,
Twenty two point six five.
6 plus 4 into 1.6 plus 5 into 2.05, कितना आया?
Twenty two point six five.
22.65% आया। कोई मुश्किल था? सिमिलर क्वेश्चन एग्जाम में भी आ चुका है, जो नीचे हम करेंगे 119 एंड 120, ठीक है। सो आज हम यहाँ पर रुकेंगे। Thank you very much, see you tomorrow.